हेलो वाट्सअप गाईज मैं इस पुर्वाद बादु थापा और आप देखें कम्प्लीट एस्टेमल एंसेस इन 2020 इन हिंदी तो चले गाई शुरू करते वीडियो को सुरू करने से पहले गाईज आप लोगों को मैं यह गैरंटी देरा चाहूंगा कि आज जो यह वीडियो बनाने जारों complete HTML and CSS course in Hindi यह YouTube में सबसे बेस्ट वीडियो होने वाला क्यूंकि मैं complete HTML and CSS को एकदब deep explanation के साथ आपको समझाने वाला सिर्फ इतना ही निए गाईज इस वीडियो को और special करने के लिए मैं आप लोगों के लिए लेकिया 20-minute challenge जहां पर हम यह देखेंगे कि once HTML and CSS complete हो जाता है then क्या then उसके बाद 20-minute challenge होगा जहां पर मैं आपको दिखाऊंगा कि जो अब भी आपने पड़ा HTML and CSS उसकी मदद से आप एक website कैसे बना सकते हो टिकल उस website में हम देखेंगे logo कैसे बनाना है website के background images को कैसे edit कर सकते हो Google fonts को कैसे add कर सकते हो and बहुत कुछ देखने मिलेगा सिर्फ आज इस एक वीडियो में all right ठीक है गाइस तो मैं आपको इस वीडियो का flow बताने जारो आज इस वीडियो में सबसे पहले हम देखेंगे complete HTML जी हाँ गाइस तो सबसे पहले हम complete HTML देखेंगे and once HTML complete हो जाता है then complete CSS cover करेंगे ठीक है and once CSS भी complete हो जाता है now HTML complete हो गया CSS complete हो ग बहुत मज़ा आने वाला all right all right guys तो आप देख सकते हैं मैं अपने computer screen पर आ चुका हूं and आज हम देखने वाले complete HTML and CSS in one video in Hindi all right guys तो देखें लिकिन सबसे पहले हम क्या करने वाले हम देखेंगे complete HTML in one video all right तो देखेंगे तो देखें guys HTML के इस video को सुरू करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि आज हम complete HTML में क्या कह देखने वाले all right तो सबसे बहले हम देखेंगे what is HTML then headings paragraphs we have text formatting styles comments links images tables list and last we have HTML forms and then guys हम last में देखेंगे introduction to CSS एक बार हमारा यह HTML जैसी complete हो जाता है and then हम complete CSS देखेंगे ठीक है तो देखेंगे सबसे पहले what is HTML so guys क्या होता है HTML देखेंगे HTML is the standard markup language for creating web pages आज के टाइम में guys अगर आपको एक website develop करना है या website create करना तो सबसे जो minimum कम से कम requirement है वह आपका HTML है second आपका CSS third one is JavaScript तो HTML and CSS is the core fundamental होना ही चाहिए must है एक दम ठीक है and then अब बहुत लोग पुछते what is HTML हमने यह बता दिया but what is the full form of HTML तो guys HTML stands for hypertext markup language यह simple आपको याद रखना है एक marks के लिए हर बार आता है hypertext markup language simple और देखें guys के HTML describe the structure of a webpage आपका जो web page उसकी structure को यह describe करता है then HTML जो it consists of a series of elements ठीक है और यहाँ पर देखो HTML elements are represented by tags guys एक चीज़ बताते तो that elements और यह जो tags यह दोनों बहुत important है और दोनों की differences पूछे जाते हैं HTML में elements क्या है और यह tag क्या होता है इन दोनों का differences मैं आपको आगे जरूर बताऊंगो all right and last one is HTML elements tell the browser how to display the content आप जो भी add कर रहे हो through HTML तो इसको कैसे display करवाना है यह browser को भी कौन बताता है आपका HTML बताता है this is it guys हम से HTML का इतना सा ही देखने वाले हमारे PPT में next मैं आपको सब के सब हमारे code editor पर बताता हूं and guys आप लोगों से एक request करना चाहूंगा और वो यह कि इस वीडियो को आप एन तक देखिए and अगर आप लोगों को यह वीडियो थोड़ा सा भी useful थोड़ा सा भी informative थोड़ा सा भी पसंद आना तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए आपने सबी दोस्तों को share कीजिए Facebook, WhatsApp, Insta, सारे Networking साइट में and अगर अभी तक आपने मेरे चानल था पर टेक्निकल को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लेजे because मैं ऐसे daily awesome videos create करता रहता हूं and मैं बिलकुल नहीं चाहता है कि आप उसको miss कीजिए so guys आप देख सकते हो कि HTML के code को लिखने के लिए मैंने एक editor डाउनलोड किया जिसका नाम है sublime text editor ठीक है आप अगर आप online जाओगे तो यह जो link दिखाई देर sublime text का अगर मैं back करता हूं simply आपको sublime text रिलिख किए जो download sublime text दिखाई देर इस पर click करना है and once आप इस पर click कर दो तो you have OS you know Mac के लिए then Windows and Linux and Windows 64 बीटे mostly यही रहता तो आप इस पर click कर दो and once आप click कर दो तो देखो यह download होना शुरू हो जाता है तो मैं तो already download कर लिया and once आपका download हो जाए बस आप इसको install कर लिजा और इस तरी किस आपका यह open हो जाएगा and एक और चीज यह बताना चाओंगा कि आप देख सकते हो कि मेरे अगर आप युनो चैनल पर जाओगे था पर technical and playlist पे तो मैंने already sublime text editor के उपर एक playlist क्रेट कर रखा गाए इसका link में नीचे description यहां top पर प्रोड करा दूँगा आप उसको एक बार जरूर देख लीजिए तो ठीक है इस तरह के से आपको जाना है मैंने एक folder create के आप देख सकते हो तो html css बहुत simple सा है यह all right and once folder create करने के बाद आपको क्या करना है new file पर click करना है and कभी भी mostly आपको नाम लिखना रहता है index ठीक है इस तरह किसे में index already मैंने रखा तो index1.html file का नाम में रख रहा हूँ यह extension है वह हमेसा क्या होना चाहिए guys any file कोई भी file का नाम आप दो बट जो लास्ट में आपको लिखना है dot html यह html होना ही चाहिए तब भी आपका html file कहलाएगा else नहीं ठीक है तो सबसे पहले आपको लिखना रहता है html में जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग को एकदम clear दिखाए दे और आपने हिस्तर के से देखो यह less than और यह आप देख सकते हो greater than आपको यह symbol के बीच में आपको इस्तर के से html लिखना है जब भी आप इस्तर के से लिखते हो ना guys आपको उस tag को close भी करना है तो इसको basically हम tag बोलते है ठीक है अब यहा पर close करने के लिए आपको इस्तर के से forward slash उस करना है and then आपको simply वही html लिख देना है तो basically यह आपका opening html tag and यह आपका closing html tag simple इतना ठीक है html के बाद guys आपको वापस लिखना होगा head इस्तर के से head को भी मैंने open किया and then close कर दिया ठीक है head tag के अंदर guys आप वह सारे content लिखोगे जो actual में आपके website पर दिखाई नहीं देते बट आपके website के बारे में क्या है आपका website की स्क्यूपर उसका जो information होता है उसका जो metadata है वह सब आपके head tag के अंदर आता है और फिलाल स्टमान में we have a title ठीक है अब हमें क्या करना गाइस अब हमें क्या करना गाइस आपको कभी भी दिखाई देता है वह आपका title कहलाता अब देखो अब हमें क्या करना गाइस आपको उसके बात क्या लिखना है head tag को आपने open किया close किया then you have to write body tag आपको body tag लिखना और body tag के अंदर आपके सब कुछ आ जाएगा ठीक है इस तरह के से आपको head tag लिखना है ठीक उसी के नीचे head tag जहां पर close हो रहा है आपको head tag लिखना है आपका head tag लिखना है आपके website के information को बताने के लिए क्या है क्या नहीं है और वो आपको website पे नहीं दिखाई देगा and body tag के अंदर आप कुछ भी लिखोगे वो सब आपके website में दिखाई देगा अब देखो guys अब हमें सबसे पहले क्या देखना है हमने देखा what is html html को कैसे लिखना है उसका structure देखा now we have to see what is html headings तो html headings देखे guys क्या होता है headings को आपको simply h1 ठीक इस तरह के से सेम होई है h1 आपने लिखा and then आपने इसको किया close अब यहाँ पर आपको लिख सकते हो guys यहाँ पर simply आप लिख दीजे you know इस तरह के से welcome to html css course 2020 इस तरह के से आपको लिखना है simple ठीक है and अब में क्या करता हो guys ठीक है अब h1 है हमारे पास h2 है then इस तरह के से आपके पास है h3 उसी तरह के से आपके पास है h4 ठीक है और आपको notice करना कि जब जब मैं open कर रहा हूं किसी भी tag को उसको मैं साथी साथ close भी कर रहा हूं and then we have h5 total आपके पास होते है h6 ठीक है this is it इतना है basically यह आपके headings आप जब भी website create कर तो उस पर आपको headings दिखाई देते वह आपको h1 h2 h3 456 के अंदर लिखना है and जितना बड़ा अगर आप h1 लिखो को तो text उतना बड़ा होगा और जैसे जैसे आप h2 h3 लिखते जाओगे उतना छोटा-छोटा होता जाएगा ठीक है मैं आभी आपको दिखादेता हूं इन सब को paste कर देता हूं all right इस तरह की से paste का control है save करता हूं and boom guys आप देख सकते हो कि guys आपको कैसे दिखाई दे रहा है थोड़ा बड़ा उससे थोड़ा छोटा उससे थोड़ा छोटा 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 लास्ट में एकदम छोटा तो यह है total आपके headings html में total h1 से लेके h6 तक होता है all right तो हमने headings देख लिया है guys now we will see what is html paragraphs and paragraphs भी बहुत simple है guys अगर आपको paragraphs यूज करने है अपने website पे तो you have to write p tag आपके इस तरह किसी p tag का use करना है और इसको close कर देना this is it अब यहाँ पर आप guys कुछ भी लिख सकते आप जैसे यह लिखो तो आप देख सकते हो guys मैंने क्या लिखा I guarantee you that this is the best video on html css course ठीक है जी हाँ guys मैंने सिब लिखा नहीं मैं आपको यकिन दिला तो यह जो मेरा वीडियो होने वाला है यह youtube पे सबसे बेस्ट वीडियो होने वाला html ncss क्योंकि मैं आपको deep में पूरा a to z बताने वालो इस तरह के से मैंने paragraph लिखा guys paragraph इतना ही है अगर यहाँ पर जाके मैं refresh करता हो तो आप देख सकते हो guys आपने जो paragraph tag के अंदर लिखा था वो कुछ इस तरह की से आपको दिखाई दे रहे ठीक है so this is your paragraph tag इतना हुआ guys अब हम क्या करते है so देखे guys now we will see hml text formatting तो आप देख सकते हो hml text formatting जो है यह elements उसको मैंने यहाँ पर आपके सामने रख दिया we have b tag strong i e m mark small del sub and sub ठीक है यह बहुत important अब यह सब क्या होता है मैं आपको बात आता हूं ठीक है all right guys तो देखे सबसे पहले मैं क्या कर लेता है अगेन एक paragraph tag लिख लेता हूं ठीक है मैं देखे यहाँ पर बहुत simple सा चीज़ लिख रहा that is my name ठीक है इस तरह किसे my name is Vinod वहादूर अब भी अगर मैं आपको दिखा हूं इसको read कर लिया होगा all right and read नहीं किया तो don't worry आप इसको pause करके कर लिजिए नहीं तो मैं आपको पूरा detail में बताने वाला हूं यहां पर मैं पेश कर देता हूं now my name is Vinod भादू थापा and I am a full stack developer इतना हुआ ठीक है अब देखो इसमें आपको एक चीज़ बता तो इसमें कैसे यूज करना है suppose आपको text bold करना है तो आपको क्या करना है simply again इस तरीके से आपको B tag use करना है ठीकर जहां आपको जहां तक चाहिए वहीं तक ही उसकरे खाली इस तरीके से मुझे खाली बिनवत बहादू था आपको bold दिखाना bold मतलब थोड़ा strong और यह strong and bold both are same control and save करता आपको कुछ इस तरीके से देखो अब यह bold हो गया आपका basically ठीक है ओल्राइट इतना हुआ अब उस तरीके से आप देखो कि आपका यह जो full stack spelling wrong लिखी है मैंने सबसे पहले तो and मुझे पूरा full stack तक ही करवाना था ठीक है तो इसको मैं इस तरीके से हटा देता हूँ alright और आपको इस तरीके से लिखना है तो इस तरीके से मैं control and save करता हूँ अब देख सकते full stack developer और हां एक और चीज याद रखो कि कि आप कभी भी अगर html में work कर रहे हो ठीक है and आपने सोचा कि या मैं तो इतना space दे दिया control as save कर या तो इतना याद रखो कि spaces matter नहीं करता आपका खाली वह एक ही space लेगा इतना आपको याद रखना है इतना हुआ अब देखो दूसरा में आपको बताता हूँ let's say underline आपको करना है इसको एक काम करता है इसको अगर आपको underline करना है तो देखो full stack developer को अगर आपको underline करना तो you have to use u tag u से क्या होता है underline तो आप देख सेकते हैं बहुत simple ही है एक प्रकार से क्योंकि v से bold, i से italic u से underline तो इतना simple अब underline हो गया अब भी let's say कि आपको विनो disk को आपको highlight करना है तो highlight करने के लिए आपको mark keyword का I mean mark tag का यूज़ करना पड़ता है और एक चीज़ याद रखो कि मैंने bold जो ये tag यूज़ किया इसके बाद मैंने mark tag को यूज़ किया ठीक है तो इसका मालदा भी हो है कि ये जो bold tag को close होने से पहले आपको आपका mark tag को close करना है ये simple simple rule से आपको यसा follow करने होंगे क्योंकि कि मैं mark tag को bold के अंदर यूज़ कर रहा हूं तो bold खत्म होने से पहले bold को close करने से पहले मुझे mark tag को close करना पड़ेगा आप देखो कितना beautiful ये दिखाई देगा कि मस्त bold हो गया कि नहीं ठीक है और राइट इतना हो चुक है आपके थे इतने अब हाँ मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूं that is your एक काम कर सकते हो आप नहीं तो मैंने आपको डेल नहीं दिखा है तो आप डेल में बता देता हो simple सा डेल क्या करता देखो डेल and strike almost same है ठीक है यहाँ पर आप क्या करो इस तरह किसी जाओ और डेल लिख दो डेल को close करना है तो डेल बैसिकली डिलीट नहीं करेगा बट आप देखो क्या करता है देखा आपने क्या क्या होता कि most of the time कभी आप लिख रहे होते paper and आपको लगता नहीं है यह तो wrong हो गया अगर पैंसिल से लिख रहे तो आप उसको ऐसे कर देते हैं डिर्ग बीस से कार देते है उसको भी तो Schmidt से लेकिन इसको डेल नहीं कर रहे है तो सी मनflower के लिख देली नहीं कर रहा है उसको खाले कर रहुट हम उसको खालेख़ाय नारा? उसको रीट मत करो सिंपल ठीकर मैं अभी फिलाल डेल नहीं लिखना चाहता है कि नहीं आपको लेकिन पाता चल गया क्या कर रहा है अब जैसे केमिस्ट्री जब हम पढ़ते तो केमिस्ट्री में वी हैब फॉर्मॉला लाइक और वाटर का फॉर्मॉला पूस्ते केमिकल फॉर्मॉला तो डैट लेकिन अगर मैं इस्तरी के से एस्ट्री लिखता हूं और यहां पर चिपका तो आप देखो कि गईस मुझे वुष टैप का एस्ट्री नहीं दिखा जैसा मुझे चाहिए राइट मैं चाहता हूं एच उसके नीचे टू एन देन ओ मुझे चाहिए तो वह कैसे होगा देख परग्राफ टैग लिख रहा हूं मैं ठीक है यहां पर देखो ए च लिखा मेंने अब यहां पर क्या करना गाईस यह जो एच टू नीचे होता है तो आपको लिखना है इस तरी के से सब ठीक है एन देन आपको उसका ने टू एन आपको वह सब को क्लोस करना है है and you have to write 2 all right this is it आपको इस तरीके से लिखना है and boom guys देखो h2 मिला की नहीं आपको आपको आपका यह वाट का chemical formula simple सा एस तरीके से आपको अगर याद होगा जब हम maths में algebra पढ़ते हैं तो we have h2 यह x2 plus y2 square ऐसे कुछ भी ठीक तो अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ उसको अगर मुझे दिखाना हो तो x ठीक है x का power 2 दिखाना है तो मैं super script tag युश कर रहा हूँ तो इस तरीके से sub आपको लिखना है sub आपको यहाँ पर 2 लिख देता हूँ plus y square ना सो यहाँ पर मैं जाता हूँ y लिखता हूँ and then आपको अगेन यहाँ पर sub यूज करना है यहाँ पर आपको लिख देना है 2 ठीक है this is it इतना ctrl s अब करता हूँ 3 2 1 and boy तो आप देखो तो आप देख सेकतो गाईस हमें finally हमारा output मिल चुक है जो कि है x का power 2 plus y का power 2 and यह जो power of 2 लिखना ना कैसे बहुत मुस्किल होता आप कैसे लिखते but by using a sub and soup हम यह बहुत इजली कर पाते तो basically sub मतलब आप sub script and soup मतलब super script इसका मतलब यह ही है इसका full form अभी just all right so guys text formatting complete हो चुक है and now we will see html styles और साती साथ हम यह भी देखेंगे comments कैसे करना है html के अंदर और यह जो html styles आपको दिखाई दे रहा guys basically यह na css के under आता है तो आगे जो css का course होगा उसमें मैं complete आपको styles property के उपर बताने वाला हूँ बट अभी भी मैं आपको इसमें थोड़ा बहुत बता दूँगा तो guys अगर आपको थोड़ा बहुत लगे यह property में कहां से लिख रहा हूँ style tag के अंदर यह style property के अंदर तो आप बिल्कुल tension मतलो css में मैं इसको completely cover करने आ आला हूँ and आपका पूरा doubt killer हो जाएग and we have this comments तो तो सबसे पहले मैं again सबसे उपर जाता हमारे headings पे और मैं क्या करता हूँ comment करता हूँ देखो guys comment करने के लिए अगर आप sublime text editor यूज करो तो आपको सबको copy करना है एक साथ and you have to press control and question mark this is it अगर आप control and question mark use करते हो I mean press करते हो ठीक है तो आपका automatic एक comment हो जाता है else आप देख सकते हो कि आपको अगर comment करना होता अगर आपको individually guys comment करना होता तो आपको यह less than then आपका exclamation then hyphen hyphen इस तरी किसे ठीक है अगर आप control and question mark प्रेस करते हो भूम guys आप देखो वह uncomment हो जाता है तो यह shortcut है control key plus अगर आप question mark को जो कि shift keyword के left side को उसको प्रेस करोगे तो आपका comment uncomment कर देते है ठीक है तो as it is रखा मैंने comment आपको पता चल गया क्या है all right सब चलेगा अभी देखो इसको मुझे style करना है तो कैसे तो यहाँ पर क्या लिखना आपको style इस तरी किसे यह आपका एक attribute क्या लाता है क्या क्या लाता है एक attribute ठीक है all right तो यह h1 तो आपका tag था ठीक है and then मैं अगेन आपको बता आता हूँ चलो ठीक है मैं आपको एक चीज़ बता ही देता हूँ that is difference between tag and आपका elements tag मानलब क्या होता है जब भी आप कोई tag लिख रहे हो जैसे मैंने लिखा h1 तो अगर मैं सिर्फ h1 tag यूज कर रहा हूँ opening and closing h1 tag तो यह आपका tag है क्योंकि हम बोलते हैं हमें भी बोल रहे है h1 tag लेकिन जैसे ही इसके अंदर अगर आप लिख दोगे hi what's up ठेक है इस तरके से आप कुछ भी लिख सकते हो what's up तो guys क्या हो जाएगा आपका h1 tag तो है but उसके अंदर आपने कुछ data fill कर दिया now अगर आप इस complete line को represent करना चाहोगे so you have to say h1 element यह अब आपका element कहला रहा है because element is the combination of data inside the tags यह tag है और इसके अंदर अगर आपको फिल कर देते हो कुछ लिख देते हो वह आपका element कहलाता है basically combination else अगर यह शिर्प और शिर्प आपका इस तरके से h1 है तो यह आपका tag कहलाएगा ठीक है यह simple opening tag closing tag और यह पूरा का पूरा आपको रिप्रेजेंट कर रहा है elements को तो basically अभी फिलाल आपका यह एक element है तो यही है difference इन दोनों में आपको यह ध्यान में रखना है अब मुझे इस पर यूज़ करना है style tag तो देखो गाईस कैसे होता है style tag बहुत simple है यहाँ पर क्या करता हो गाईस हर एक element के पास यह tag के पास ठीक है और यह जो आपको दिखाए देरी properties गाईस इसका बिलकुल आप टेंशन मतलो मैं आगे CSS में यह complete बताने वाला हूं एक का एक background size, position, clip, color, repeat सब बताने वाला हूं ठीक है अब भी सिर्फ आप इतना समझ लिजी कि style करके भी एक attribute होता है बस ठीक है बस इसमें आपको इत style property इसको मैंने CSS course में एकदम अच्छे से explain किया तो आपका सारा doubt के लिए हो जाएगा अब भी बस आपको यह दिखाने के लिए एक जलक दिखाने के लिए कि without CSS HTML बहुत अदूरा है तो अगर आप HTML completely कर लेते हो then आपको CSS करना ही पड़ता है ठीक है गाईस? All right guys, तो आप देख सेकते हो कि मैंने just color जो एक property है उसकी मैंने value add कर दी है and then background color जो है उसकी भी मैंने property add कर दी और यह जो color है इसको हम बोलते है Hexacode All right और यह color कहां से लिया बोलने से guys अगर मैं आपको बता हूँ तो there are many ways Flat इस ठीक है मनलब बहुत सारे color आप simply किसी को भी इस तरह किसे copy करो यहाँ पर copy किया और यहाँ पर चिपका सकते इस तरह किसे ठीक है तो करने के बहुत तरह कर दूंगा यह color मनलब इस तरह किसे color पाने का बहुत सारे website उसका लिस्ट इदर में टॉप पर प्रवाट करा लेकिन मैं आपको इस पर दिखा रहा हूं कि आप किस तरीके से अपने website के अंदर you know google fonts को यूज कर सकते हो ताकि आप अपने जो website के fonts इसको थोड़ा attractive दिखा सको all right तो देखो मैं google font यूज कर रहा हूं simply google font का link भी मैं आपको नीचे description में प्रवाट करा दूंग तो मैंने plus पर click किया इस तरह किसे pop-up आजाता बस मुझे इस link को copy करना है all right एकदम title के अंदर मैंने आपको क्या बाता था वो चीज जिसको आपको website में नहीं दिखाना है वो सब के सब आपके head tag के अंदर आएगा just आपको वो बताने के लिए आपका mind को और clear करवाने के लि इस तरह किसे मैंने link ले लिया है अब मुझे इसकी जो एक property है all right और यह जो property बैसकी यह भी css के अंदर आता है that is font family तो guys यह सब मैं आपको आगे जो css course है इसी महीं मैं आपको complete बताने वाला हूं विलकुल आप tensor मत लीजे लेकिन फिलाल अभी आप समझ लीजे तो मैं बस इसको जल्दी से style tag लिख लेता हूं यहां पर इसको मैं start tag और all right यह बस इसको अभी आप इतना मस समझों यह बस में दिखाने के लिए क्या भी स्थिर किसे आप कर सकती universal operator है style tag के अंदर आपका css आ जाता ठीक है आगे css में आपको सब पता चल जाएगा बस मैं fonts को attractive दिखाना चाहता था that is the only reason all right now it's looking better and best इस तरी के से हो गया काईस अपना काम complete अप मैं क्या करूंगा यहां पर text align center all right इस तरी के से text का जो align है उसको मैंने center कर दिया है यहां पर मैं चाहिए तो guys padding ले सकता और यह जो padding होगा 10 pixel 0 all right guys आप देख सकते यह बहुत beautiful दिखाई दे दर लिखाना इसका विल्कुल भी टेंसर मतलो आगे CSS का course है इसी में आपका पूरा doubt clear हो जाएगा ठीक है यह तो just मैं आपको थोड़ा से attractive दिखाने के लिए साथ क्यूंकि बहुत सारे लोगों के mind में पता क्या होता है जब HTML करते करते हो उनको चाहिए नहीं यार CSS में color कैस कैसे हो रहा था वह background कैसे हो रहा था तो ऐसे ही हो रहा होता है ठेक है यह बस आपको दिखाने के लिए यहां पर प्रॉपर्टी डैट इस टेक्स ट्रांसफॉर्म में कर देता हूं capitalize तो बेसिकली इससे होगा यह कि आपका यह जितने भी H C C जो भी आपकी यह वर्ट से उस देख लिए हमने comments भी देख लिए now guys अब हमें क्या देखना है देखिए all right guys now we will see HTML links और उसके बाद हम देखेंगे HTML images तो यह दोनों को मैं आपको एक साथ दिखाता हूं ठीक है तो ठीक है guys अगर आप HTML and CSS करते हो तो आप भी कुछ अपना इस तरह किसे website बना सकते हो जैसे मेरा थापटेक्निकल.com है तो basically इसमें जितने भी आपको content दिखाई दे रहे हैं वो सब आपके HTML के मदद से उतार जितना भी यह design, color, fill, look दिखाई दे रहे हैं वो सब आपके CSS के through होता है, तो guys यही है आपके HTML and CSS का best फाइदा web development के लिए, तो अब HTML links मतलब क्या guys अगर आप देखोगे मेरे यह जो मेरा website है, यहाँ पर आप देखोगे about us पर अगर मैं click करता हूं तो यह दूसरे page पर जाके refer कर रहा है, तो यह कैसे हुआ, समझ वह तो उसके लिए देखो हो तो आपको दिखाना चाहूंगा, anchor tab को आपको इस तरह की से close करना है, then you have to write href, basically आपको बोल रहा है, हाइफा reference या header reference, equal to लिखना है and then यह जो double quotes आपको दिखाई दे रहा है, इसके अंदर आपको वह link देना, जिस पर जब आप करोगे click तो वह उस page पर redirect हो जाए, उससे पहले आप इसको close कर लो, all right, ठीक है, यहाँ पर मैं क्या लिख देता हूँ, थापा technical, all right, इसको मैं control है save करता हूँ, इसको मैं क्या कर रहा हूँ, वापस मैं अपने home पे जाता हूँ, इसको copy file path करता हूँ, और यहाँ पर मैं paste कर देता हूँ, and जब आप देखो कि जब मैं paste कर रहा हूँ, तो मैं एक proper link दे रहा हूँ, proper URL डावा, मैं सिर्फ इसको www.thapa technical नहीं है, आपको proper लिखना है, वो proper लिखने का आप बिलको टेंसर मतलो, खाली आप URL पे जाओ गया, तो इसको control है select करके उसको copy कर लो, तो वो आ जाता है, all right, इसको control है save करता हूँ, अब मैं अपने browser पर जाओंगा, guys, आप देखो थापा technical, अगर मैंने click किया and boom, guys, आप देख सकते हो, मेरा website प एक click हो गया, तो इतना simple है, इतना तो आपको पाता चल गया, आप next time कोई भी website प आप जा रहे हो, अगर उसको कोई क्लिक करके page open हो रहा है, तो just because वो anchor tag हो रहा है, आप म यहाँ पर थापा technical.com, about us.s.ml का page और यहाँ पर anchor tag close हो रहा है, एक second और दिखाता हो, यह देखो, same वो ही जो मैंने आपको यहाँ बताया, थापा technical.com, और इस पर, यहाँ पर भी देखो वही हो रहा है, तो guys, यह website जो है, सब सेम है, बस अभी जो मैं वीडियो आपको समझा इसको आप ध्यांस से समझा, आप सब कुछ अपना खुद का website create कर लोगे, लेकिन थोड़ा practice लगेगा, ठीक है, all right, इतना हो गया, अब हमने एक चीज़ यह notice किया, कि जब मैं इस पर click कर रहा हूं, तो वो उसी page पर open हो रहा है, ठीक है, वो हमें नीचे, तो उसके लिए हम वो दूसरे page में जाके open हो जाएगा, तो इस तरीके से आप लिख सेकते हो, by default है क्या रहता है, self रहता है, ठीक है, तो self मतलब उसी page पर, लेकिन हमें क्या चीए, underscore blank, ताकि वो दूसरे page में जाके दिखाई दे, ना कि same page पर हमे, all right guys, इतना हो गया, इसको मैं control as save करता हूं, और एक और चीए मैं आपको दिखाता हूं, कि जब यहाँ पर आप देख रहे हो, तो इसका जो यह underline by default आ जाता है, जब भी आप anchor tag उस करेगो, तो नीचे underline by default आ जाता है, and just मैंने अभी आपको दिखाय, we have a styled attribute, तो इसके अंदर गाइस एक property है, यह again CSS की property, लेकिन मैं आ इतना हो गया, अभी मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूं, that is guys, आप यहाँ पर एक और आट्रिब्यूटर जिसका नाम है title, आप अगर title लिखोगे ना, तो देखो यहाँ पर लिख सकते हो, click to visit, या आप कुछ भी लिख सकते हैं, इसको मैं अगर refresh कर दो तो आप देख हो गया, अब एक बेस्ट पार्ट दिखाता हूं, कि अगर आप बटन टैग का यूश करते हो, तो हमारे पास HTML में बटन टैग भी होता है, इस तरी किसा अगर आप बटन टैग के अंदर एंकर टैग यूश करते हो, बूम गया, अब आपका एक बटन है, आप सिंपली इस प एक चीज़ देखो, जैसे मैं क्लिक करूंगा, बूम गया, आपने एक चीज़ नोटिस क्या हो, कि सभी के सभी को जब भी में टाइप करता हूं, वो क्लोज हो रहे है, ये एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, सभी के सभी जो भी आपके टैग है, वो सब के सब क्लोज हो लेकिन सिर्फ और सिफ image tag ऐसा है, जुसको आपको ग्लोज नहीं करना पड़ता है, जैसे ये मेरा वेपसाइट है, यहां जो background में image दिखाए दे रहा है, यह आपको जो background में, यह जितने भी images है, यह जो आपको दिखाई दे रहा इमेज, यहाँ पर भी इमेज देखो, आप देखो guys, ठीक है यह देखो, यह जो मेरा इमेज दिखाई दे रहा है, यह सब क्या image stack के कारण आ रहा है, तो आप देख से तो मैंने already एक folder बनाया है, उससी folder के अंदर, that is our html and css images नाम के folder के इमेज में ने फाइल का नाम लिखा, then you have to write forward slash, बहुत सारे लोग यहाँ पर mistake यह कर देते, वो forward slash नहीं लिखते कभी, मतलब उनको समझ में नहीं आता, तो आपको simply folder का नाम, forward slash and then आपका जो भी फाइल का नाम है, जो भी आपकी image का फाइल का नाम है, html css.png, अब आप देख सकते, इतना बड़ा आपको दिखाई दे रहा है, तो यह image बहुत ही बड़ा, guys, इसको छोटा करने के लिए, we have again attribute, that is width, अगर width दे दो, मैं 400 का, ठीक है, आपको pixel, pixel कुछ नहीं लिखना, खाली 400, and then height आप दे दो 200, ctrl s, save करता, and मैं आपको दिखाई रहा है, perfect, इमेज है, दोनों के दोनों एक साथ दिखाई दे रहे, तो मुझे क्या चाहिए, guys, मुझे एक की नीचे एक चीज, so again, आपको क्या करना है, button के नीचे आके, सिर्फ बी आट टेग लिख देना है, बी आप ब्रेक, तो इस तरी किसे, guys, boom, देखा, आपको पाता चला, अगर कभी भी आपको एक next line पे जाना है, तो you have to write BR tag, और एक और चीज में आपको बताता हूँ, ठीक, button के उपर, ठीक है, links के उपर, अगर आपको एक underline चाहिए, ठीक है, you have to simply write HR, आपको क्या लिखना है, horizontal line, ठीक है, सिर्फ HR लिखना है, and boom, यह देखो, आपने notice के यह आपको HR लाइन दिखाई दे रहे हैं, यह देखो, यह line आ जाता है, तो BR से break, HR से एक horizontal आपका एक line आ जाता है, this is it, इतना simple, अभी देखो गाईस, एक चीज, जैसे हम इस पे hover कर रहे हैं, तो click to widget था, पाप पेज, एक title था, उसी तिरकी से image पे भी आप टाइटल का attribute कर सकते हो, यह मैंने फूरा complete video बनाते है, HTML5 and CSS3 के उपर, जैसे मैं आज यह बना रहा हूँ, HTML and CSS3 के उपर, ठीक, तो यह आज जो video complete कर लोगे आप, HTML and CSS3, उसके बाद HTML5 and CSS3 देखना बहुत important है, मैंने complete बता है, यह भी YouTube में best video है, इस topic के उपर, इतना मैंने कर दिया है, यहाँ पे control as save करत and boom guys, है देखो, HTML5 and CSS3 complete video, अब जब भी हुबर करोगे वो आपको दिखने ही वाला है, और यह image tag में एक बहुत important attribute हो, जो की है आपका alternate, alternative, इसका मतलब यह वाकी guys, यहाँ पर अगर मैं लिख देता हूँ, HTML, CSS, pick, तो इसका मतलब पता क्या है, बहुत time क्या होता कि guys, आपने अगर by chance, you know, अभी देखो, वो कहीं देखनी रहा है, जो मैंने लिखा, लिकिन most of the time, अगर आप URL wrong दे देते हो, यह आपके server से वो image कहीं गायब हो जाता है, तो उस case में क्या होगा, देखो, image का आपको ने जो width and height वो दिखाई दे रहे, लेकिन आपको यहाँ पर क्या this is it, ठीक है, तो यह आपका था guys, images, so guys next, अब हम देखेंगे what is HTML tables and tables बहुत important है, so guys, यहाँ पर मैं जाता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, इस तरिके HTML tables और यह बहुत important है, ठीक है, comment कर दिया मैंने, अब देखो, tables लिखने क्लिए again अपने एक चीस notice करी चुका होगा guys, जो जो हमें चाहिए, वो already पहले से ही HTML में है, table चीए, table का tag दिया हूँ, image चीए, image का tag दिया, anchor link चीए, anchor link का tag दिया हूँ, paragraph चीए, p दिया हूँ, मतलब सब कुछ पहले सी है, अब देखो table लिखने के कैसे होता है, ठीक है, एक second, पहल दोगे तो इसमें देखो, यह जो table है, ठीक है, ध्यान से देखो, क्या हो रहा है, एक, यह जो मैंना भी highlight किया, इसको हम क्या बोलते है guys, row, यह जो है आपका row है, तो basically कितने row है, एक row, and then we have second row, तो basically हमारे इस table के पास दो row है, column कितने है, YouTube एक column है, यह topic एक column है, degree एक column है, subscriber तो basically हमारे पास एक, दो, तीन, एंड चार column, और एक, एंड यह हमारे पास दो row है, तो दो row और चार column है, ठीक है, अब मैं आपको बता तो इसको लिखना कैसे देखो, table तो मैंने लिख लिए, लेकिन हमारे पास कितने row है, we have table row, तो यह आपका tag का full form है, tr मनलब table का row कितना ह एक, और हमारे पास है दूसरा row, ओर ठीक है, हमारे पास पहला row, यह दूसरा row, पहला row, और यह हमारा दूसरा row, एक row के अंदर कितने columns है, चार, लेकिन जो पहला वाला topic है, जो सबसे पहला, I mean जो topic दिखाए देता है, that is your headings, यह सब तो उसके data है, अब देखो न, यह बी है, आपका यह जो बी टाग है, आप इसका यूस कर सकते थे, बोल्ट दिखाने के लिए, लेकिन क्यों, जब हमें already कुछ दिया हुआ है, टेबल वालो ने, ठीक है, तो यह जो है, आपका यह heading है, यह simple आपका data है, लेकिन देखने वाली बात है, total यह चार columns है, तो एक row क अंदर कितने column से, sorry, कितने column से, 4, तो we have पहला यह table का heading, th, table heading, 1, 2, 3 and 4, all right, ठीक, तो क्या क्या है वो youtube name, copy करता हूँ, paste, then यहाँ पे है आपके पास topic, then we have क्या है guys, degree, ठीक है, इस तरिके से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, degree, then we have subscribers, इसको भी मैं यहाँ से इस तरिके से copy क अपने वाले में इसको paste कर दूँ, तो आपको कुछ इस तरिके से दिखाई दे रहा है, जैसा आमें चीए, ठीक है, और एक और चीज, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे, कि वो बिया टैग उस करता हूँ, else आपको clearly नहीं समझेगा हूँ, क्या हो रहा है, ठीक है, लेकिन अब उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पे सेम होई है, दूसरे रो में भी यूटूब नेम का जो है, डेटा ये है, टॉपिक का डेटा प्रोग्रामिंग डिग्री मैंने मास्टर किया इन कंपूटर साइंस, सब्सक्राबर वाभी 1 लैक हो चुग है, सिर्फ और बीचे वाला हेडिंग नहीं वो टेबल का डेटा है, तो यहाँ प्रोग्रामिंग टॉपिक आपको यहाँ पे लिखना है इस तरी के से, ठीक है, एन गलती से अगर मैं आपको बताता हूँ अभी रूखिये, पहले मैं अच्छे से समझा देता हूँ, यहाँ आपने लिखा यहाँ पे आपने लिखा 100 के, ठीक है, इस तरी के से मैं लिखा Ctrl S सेप किया, तो अल्मोस्ट आप हमें वही सेम रिजल्ट मिलेगा, जो आभी मैं आपको दिखा रहा था, लेकिन बाइचांस अगर यह प्रोग्रामिंग में यहाँ पे ना लिखे, अगर लास्ट में कर दू लास्ट में कर देता हूँ और इसको मैं इस तरी के से हटा देता हूँ, तो आप देखो क्या होगा, तो देखो गाइस, यूटूब नेम था पर टेकनिकल तक ठीक था, लेकिन टॉपिक पे MCS आगे, डिगरी पे 100 के सब्सक्राइबर पे प्रोग्रामिंग, तो यह आपको ध्यान देना है, जब आप देखरो कि आपका जो पहला रो है, उसमें जो second column है, उसी की ही data आपको दूसरे रो के second column में ही देना होगा, तो यह बस आपको एक चिस ध्यान देना है table में, else आपका सब सही है, बाकी, ठीक है, सब्सक्राइब करता हूँ, now again back to normal, अब देखो कैसे table हमें लगनी रहा किसी angle से, ना तो इसमें border है, इसमें ना तो इन सभी data जो padding है, उनकी बिछ ना कोई padding हो रहा है, ना data के बिछ को space है, तो कैसे करूँ देखो, तो simply guys, अगर आपको table में border चाहिए, तो again we have attribute जिसका नाम ह border and simply आप one link दीजे, इस तरह केसे आप one link दोगे तो आपको border दिग गया, perfect, अब ये जो YouTube name, फिर ये topic, देखो ये rectangle box के अंदर है, उनकी बिछ में कुछ space है, तो basically हम उसको बलते है cell, ये topic है, ये YouTube name है, ये जो box है, उसको हम बलते है cell, और उसके बाहर की space को हम बलते है cell spacing, उस उसके अंदर के जो space है, अगर topic को अगर आपको थो आप बढ़ा करना है, उसके बीछ थोड़ा ज्यादा space चाहिए है, हम उसको बलते cell spacing and cells padding, ये अगर आप practice करोगो तो आपको easily हो जाएगा, देखो, cell का space में zero कर देता हूँ, zero करने से क्या होगा, कैस ये YouTube name और topic की बीच का space कम हो जाएगा, perfect, सब चिपक गए, अब मुझे ये degree देखो कैसे चिपक गया न, इसके उपर नीचे मुझे अंदर की तरफ मुझे space सी, तो हम उसको बलते cell spacing, cell spacing में लिख देता हूँ, 10 simple, आप 1, 2, 3, 5, कितना भी दे सकते हो, 10 लिख दूँगा तो perfect, now, this is it, guys, आप देख कर सकते हो, data अलग-अलग तो आपका इतना beautiful table एक create हो जाता है, alright, and आप देखोंगे, तो guys, ये center में नहीं है, जितने भी हमारे ये data है, वो center में नहीं है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, guys, यहाँ पर simply एक और property है, that is your style के अंदर आगर आप जाके लिखोंगे, text align center, and boom, सब center में आगे, लेकिन मैंने एक और चीज नहीं पता है, वो ये कि अगर आप पूरे को इस center tag के अंदर लिख देते है, ठीक है, इस तरह किसे table को ही, अगर आप center tag के अंदर लिख देते है, जो कि बहुत लोग ये करते है, तो क्या होता है, देखते है, center tag है हमारे पास, तो text align center लिखो, क्योंकि ये जो center keyword है, I mean, ये center जो tag है, ये html5 में ये अब नहीं है, उसको remove कर दिया गया था, ठीक है, इसलिए में center tag यूज करता भी नहीं है, लेकिन आज के time में भी guys, बहुत सारे लोग html5 में भी center tag यूज कर रहे होते हैं, जो कि नहीं है, इतना हो गया guys हमारा table इतना ही था, so guys, table के लिए इतना ही बहुत important है, ठीक है, क्योंकि html5 में self spacing and self spreading support भी नहीं करता है, लेकिन फिर भी मेने आपको बता है, and one more thing that in table we have row spam and call spam, अगर मैं आपको row spam मतलब क्या है, let's say ये जो आपका YouTube है, ठीक है, and let's say कि अगर इसको दो column चाहिए, तो क्या space ले लिए, call spam equal to two, YouTube मतलब दो column का space, उसी तरीके से guys, अब मैं क्या कर सकता हूँ, suppose ये जो मेरा थापा technical है, मैं चाहता हूँ कि ये दो row की space ले लिए, ये जो मेरी पहली वाली थापा technical है, अब नहीं है पर मैं कर देता हूँ, row spam to, control s, save करता हूँ, तो basically अब ये मेरा, ये अब फिलाल एक ही row है ना, तो अब ये दो space ले लेगा, ये देखो, दो space ले लिया और YouTube ने दो column ले ली, तो basically ये आपका row spam, ये आपका column spam कहलाता है, और आपको पाता है, चल गया होगा कि call spam क्या होता है, और row spam क्या होता है, अगर आपको कोई भी, आपका heading हो, you know, या आप कोई भी data हो, अगर आप चाहते हो कि वो multiple spaces ले in column, तो आप call spam कीजे, and आप चाहते हो कि multiple spaces ले in rows, तो आप row spam लीजेगा, जैसे यहाँ पर मैंने आपको दिखा है, just अभी, है कि ने, ये देखे, इसने दो row की space, यहाँ पर देख सकते हो, programming है, और यहाँ पर आपका थापा technical ह यह दो row थे, अलग-अलग, but now, इसको मैंने row spam 2 लिखा, तो इसने completely दो row को एक मान लिया, आप पूरा space ले रहा हो, उसी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हो, थापा technical, एक column, programming, दो column, लेकिन हमारा YouTube heading, इसने दो column ले ली, क्योंकि मैंने call spam 2 लिखा था, तो इसको आपको अपने ध्यान में रखना है, अपने mind में रखना है, and then आपको काम करना है, और मैंने आपको यह आपको बताई दिया, school time table आप देख लिए, आपको पूरा doubt के लिए हो जाएगा, alright, ठीक है guys, हमने tables भी देख लिया, now we will see what is list, and then हम देखेंगे HTML forms, alright, so guys, list क्या होता है HTML में, list आपने, आपको मालूम होगा guys, अगर आप कभी भी, you know, market जाते हो, तो आप एक list बना के जाते हो, let's say, swapping list, या school में, अगर students role number wise, अगर आपको लिखना होता हो, तो आप उसकी एक list बनाते हो, कौन-कौन से students are present है, कौन absent है, ठीक है, तो वही है, same HTML में भी list का मतलब वही होत है, लेकिन, in HTML, we have two types of list, हमारे पास दो types के list है, alright, तो वह दो कौन से थे हो, सबसे पहले, we have on order list, ul, on order list, ठीक है, on order list, आप इस तरह के से list सकते हो, we have on order list, and then again, we have one more, that is your order list, ol, ठीक है, तो अभी मैं आपको दोनों बता हूंगा, लेकिन, सबसे पहले हम यह देख लेते है, on order आपको नाम से पाता चला है, on order, मतलब, order का कोई matter नहीं करता है, जैसे अगर आपको shopping जाना है, ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, guys, इस तरह के से आप लिख सकते हो, एक paragraph tag लिखे, list of shopping, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, guys, on order, ul, लिखना है, उसके बाद आपको अप कौन से, on order list है, तो आपको लिखना है, ठीक है, इस तरह के से, li लिखना है, ठीक है, and then उसको close करना है, तो इस तरह के सापने, guys, li को close कर, यहाँ पे आप कुछ भी लिखो, let's say laptop, ठीक है, again, यहाँ पे जाओ, li को लिखो, यहाँ पे आप लिख दो bag, मतलब, bag तो चाहि है, देखा, laptop, bag, pen, and notebook, all right, एक second, एक second, मुझे क्या करना, इसको copy करता हूँ, क्योंकि नीचे space आपको दिखाई नहीं दे रहा है, फिर आपको मजा नहीं आएगा, तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, and perfect, now, this is your on order, क्योंकि कोई order नहीं, आप चाहिए तो जब swapping करने, जाओ कि पहले आप bag ले लोगे, फिर pen लोगे, या आप laptop लोगे, order fix नहीं है, ठीक है, अब इसमें एक attributed, that is your type, आप यहाँ पे type इसका change कर सकते हो, let's say, अभी जो आपको दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं, कि आपको एक disk दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर आप लिख दोग circle है, आपका square है, and by default आपका रहता है disk, control है, save करता हूँ, and refresh, ठीक है, इस तरह की से normal इतना आपको दिखाई दे रहा है, and circle में भी यह circle है, लेकिन इसमें background color black दिखाई दे रहा है, बस, this is it, इतना सा ही है, alright, तो यह था आपका un-order list, now we have a order list, जैसे school में आते है, ascending order में नाम wise आपको लिखना है, तो आप कैसे लिखोगे, इस तरह कैसे से, A से, Arjun, ठीक है, क्योंकि A आए ना पहले, and then फिर B आएगा, B से आप लिख दीजे, B निता, इस तरह की से, alright, and then आप लिखोगे, दूसरा C से, guys, ना मुझे याद नियारा, Chris लिख देता हूँ, and I think spelling सही है, Chris तो इस तरह की से, आपको पता चल रहा, पहला आपको ये, then ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, यहाँ पर हमारे पास टाइप होता है, suppose अगर आप Capital A लिखते हो, alright, Capital A, तो आप देखोगे, guys, Capital में ABCD दिखाई दिया, अगर आप Small A लिखते हो, तो आप देखोगे, आपको Small ABC ABCD दिखाई देगा, उसी तरह के सी, आप Roman number, and by default वो आपका 1 रहता, I mean, आपका numbers तो 1, 2, 3, और एक और चीजिए है कि, guys, यहाँ पर आप स्टार्ट करके, एक और एक और अट्रिब्यूटे, अगर आप लिख देखोगे, 5, तो guys, वो आपके 5, 6, 7, 8, इस तरह के से, स्टार अटेंड भी है, guys, क्योंकि हर जेगे forms उस होता है, चाहिए वो contact form हो, चाहिए वो email का form हो, validation form हो, login form हो, sign up form हो, जो भी form हो, यह भी आप देख सकते हो, यहाँ पर we have a contact, get in touch, name, email, message, send, ठीक है, तो form देखो, now हमारा last topic हो, that is our HTML form, तो यहाँ पर मैं जाता हो, simple, ठीक है, यहाँ सबसे बहले, guys, आपको क्या करना है, देखो, form लिखने के लिए हमारा पास already form करके, एक tag present है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको लिखना है, एक label, यहाँ पर लिख दीजी, username, simply label करके, username, एक BR tag use कीजिए, then you have to write input, ठीक है, इसको close करो, यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर एक username दिखाई दे रहा है, जहाँ पर आप इस तरह के से बिनो थापा लिख सकते हो, और तो यह आपका username है, simple, and यहाँ पर आप चाहिए, तो इस तरह के से h3 के अंदर आप लिख सकते हो, contact form, इस तरह के से, ठीक है, तो वो आपको वहाँ पर दिखाई देगा, contact form बहुत beautiful त पर दो, ठीक है, अब मैं इसको करता हूँ, copy, copy किया, ठीक है, यहाँ पर मैं जाता हूँ, paste, ठीक है, now instead of username, I will write password, एक second, password मैं use नहीं करता, contact form है, लेकिन बस दिखाने के लिए, कि यहाँ पर तो आपने लिखा text, तो वो यहाँ पर आप text लिख पारे हो, उसे तरह के से जब आप password लिखते हो, तो आपने notice के होगा, इस password आपको दिखता नहीं, तो वो इसलिए क्योंकि already type में अगर हम password लिख देना, html ने हमें already वो property दे रखा, जहाँ पर मैं सिर्फ password लिख दू, ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे, तो वो आपको इस तरीक से दिखाई देता है, मतलब एक secret key की तरह, तो username password हो गया, and again मैं यहाँ पर जाता हूँ, पेस्ट करता हूँ, यहाँ पर चाहे तो guys, आप इस तरीक से email id लिख सकते हो, और एक चीज़ याद रखना है, ठीक है, email id, जब आप html5 यूज करोगे, तो वहाँ पर already आपको type में email मिल चुका, लेकिन h html में email नहीं था, यहाँ पर भी आपको text लिखना पड़ेगा, ठीक है, and आपको इतना तो मालू है guys, मैंने आपको already बता है, कि मैंने already ठीक, छे दिन पहले complete html5 and css3 2020, इस में मैंने पूरा deeply cover किया, इस वीडियो को अगर आपने देख लिए तो आप जरूर मास्टर बन जाओगे guys, पहले इस वीडियो को देखके htmlcss के master बन जाओ and then html5css3, आप फिर 2020 आपका, फिर javascript तो मैंने already करी चुका है, अब advanced javascript का series भी चल रहा ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हो top 5 best programming languages in India in 2020, इसको भी जरूर देख लीजिएगा, alright guys, यह बाते बहुत हो अब इतना हो गया, simple, यहाँ पर में जाता हूँ, उससी तरगे से आप mobile number भी कर सकते हो, तो मैं यहाँ पर जाता हूँ, copy, यहाँ पर प्रेश कर देता हूँ, instead of email idea, I will write mobile number, ठीक है, mobile number लिख देता हूँ, perfect, and एक और चीज़ यहाँ रखना है कि जब भी आप यहाँ पर मिल जाएगा, and अब मैं एक साथ सब जगे पर लिख सकता हूँ, name, all right, कैसा लगा आपको, notice कि आपने एक साथ मैं सब को सेलेक्ट करके, एक साथ चार जगे पर लिख रहाता हूँ, so यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, user name, ठीक है, यहाँ पर capital मत दो, simple रखो, all right, यहाँ पर लिख दो इस तरी के से mobile number, mobile, ठीक, बस इतना ही रखना ज्यादा कुछ मैं नहीं करना है, अब उसके बाद गाई साथ क्या करो यहाँ पर, आप एक mobile number होगे, आपको select, एक select करके हमारे पास एक और tag है, इसमें क्या होगा है, suppose आपको option देने, option पाता क्या देने, आपको कौन इसा pack चाहिए, जैसे आप अगर कोई hosting लेने जाते है तो आपको premium, business या personal मिलता है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हो, select your plan, इस तरी के साब लिख सकते हो, select your plan, ठीक है, आप इस तरी के से गए, आपको सिर्फ option देना है, ठीक है, and option में आपको class नहीं देना है, you have to write value, वो value ब उससे तरी के से यहाँ पर आप जाओ, option दो, यहाँ पर आप दे दो value, same, आप कुछ भी value दे सकते हो, जो आपको वहाँ पर show करवाना हो, यहाँ पर लिख दीजे, business, यहाँ पर लिख दीजे, business plan, all right, and last, we have premium, यहाँ पर मैं जाता हूँ, लिख देता हूँ, इस तरी के से premium, all right, I think premium, all right, now, ठीक, premium, इससे किसे आप लिख सकते हो, तो यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ, रिफ्रेस करता हूँ, कैसे आपको mobile number, email, and perfect, business, premium, and then we have a personal, perfect, कितना हो गया, now we have a text area also, आपको text area लिखना है, इसको close करना है, आपको कितने column चाहिए, मुझे चाहिए, सिर पांच, पांच नहीं, मुझे चाहिए, 10 column, कितने rows चाहिए, मुझे चाहिए, सिर पांच rows, ठीक है, column मतलब horizontally, rows मतलब vertically, तो आपको कुछ इसस्तिर के से यह दिखाई देगा, all right, ठीक है, and एक चीज़ नोटिस करने वाली बात है, इस दोनों आगें चिपक गए, so what I can do, मैं BR tag थोड़ा कम से कम 15 कर देते है, और यह देखने वाली बात है कि आज आना चीज़ यह छोटा दिखाई दे रहे, रोज हम बढ़ा देते है, थोड़ा लेट से इसको मैं कर देता हूँ, 10, all right, यहाँ पर मैं जाता हूँ, और all right, रोज बहुत बढ़ा हो गया, कैसे एक काम करत इसको मैं 5 रहने देता हूँ, column बढ़ा देता हूँ, column कर देता हूँ, 30, now मुझे जासा चीज़ आप मिलना ही चीज़, perfect, अब अच्छा दिखाई दे रहे, so guys, इतना complete हो चुगा, मैं आप लोग को एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा, वो यह कि आप मैं से बहुत इस तरी किसे, ठीक है, by default लिख के आता है, तो वो कैसे आता है, अगर मैं टॉप पे जाओ, यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊँ, इस तरी किसा आपको लिखना है, placeholder, and यहाँ पर लिख सकते हो, enter your password, ठीक है, इस तरी किसा आप लिख सकते हो, enter your password, and 321 भूम गाई, इसे perfect, now, अब वे, क्या करते हैं, यहाँ पर मैं एक और paragraph tag लिखता हूँ, select, ठीक है, इस तरी किसे, select your gender, ठीक है, जेंडर सेलेक्ट करो, अब आपको मालू में, इधर, या तो आपका male, या female, ठीक है, अब उसमें भी एक ट्रीक है, देखो, यहाँ पर input type आपको लिखना पड़ हूँ, copy, यहाँ पर चिपका देता हूँ, home पर जाता हूँ, backslash, perfect, and you have to write female, इस तरी किसे, female, all right, control, save करता हूँ, यहाँ पर मैं जाता हूँ, refresh करता हूँ, perfect, दिखाई देगा male, female, लेकिन एक problem है, मैंने male पर click किया, and then again, मैं female पर click करूँ, दोनों के दोनों select हो रहे, but what I want, at a time, मैं अगर female पर click करूँ, तो male का uncheck हो जाए, and then, अगर मैं male पर click करूँ, तो female का uncheck हो जाए, लेकिन अभी तो दोनों के दोनों दिखाई दे रहे, तो वो कैसे होगा, guys, वो interview में पूस्ते, वो property, अगर आपको ची, then, यह जो name attribute दिखाई दे रहे, उसमें आपको same नाम past कर पड़ेगा, दोनों के दोनों में, so you have to write gender, same यही नाम को करो, copy और यहाँ पर प्रेश कर दो, अगर जितने भी radio type है, अगर उनका नाम same है, तो वो property, automatic, वहाँ पर आजाए, अब देखो, अब अगर मैं male पर click करूँ, perfect, लेकिन male, sorry female पर click किया, perfect, लेकिन जैसे male पर click क्या, देखा, यह uncheck हो गया, again, अब now at a time में, दोनों में से कोई A की select कर सकता हूं, और वो possible वाब, because मैंने यह जो name attributed, दोनों में same value डाला है, अगर गलती से आप यहाँ पर gender लिख दो गया ना, इस तरीके से, तो guys again वही हो गया, देखो, ठीक है, यह बहुत important है, interview में पूछता है, बहुत silly question है, लेकिन बहुत useful है, again, उसी तरीके से, guys, मैं अगर आपको बता हूँ, ठीक है, यहाँ पर again, मुझे दो बार BR लिखना पड़ेगा, BR यहाँ पर भी BR इस तरीके से, इसको close कर देता हूँ, और यहाँ पर मैं जाता हूँ, यहाँ पर मैं क्या का रहा हो, guys, एक औ आपको उसके नीचे दिखाई देता है, एक check box, so you have to write, इस तरीके से simply check, and then box, all right, यहाँ पर अगर आप नेम दोगे ना दोगे चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपको इसे लिखना है, yes, I read it all, ठीक है, पढ़ लिया, मैंने सब, इस तरीके से control as save करता हूँ, and refresh करता हूँ, all right, now please read all the instruction carefully, yes, I read it all, मतलब मैंने पढ़ लिया, सब इस तरीके से आपने check कर लिया, all right, ठीक है, इतना ही है guys, हमारे form में, and one more thing, that is your input type equal to submit, अब आप submit करो, नेम में भी लिख दो, submit, ठीक है, और यहाँ पर value अगर मैं लिखता हूँ, click, CLIC के click, and यहाँ पर अगर मैं रिफर लिखते हो, submit, मनलब अब आपको करना है, submit, तो ही value में जो भी value आप दोगे, वो बहर आपको दिखाए देगा, तो आपको submit लिखे पॉफेकली दिखाई दे रहा है, and again, यहाँ पर गाईस, आप थोड़ा बीया टैग उस करो, ता कि वो बटन वहाँ पर चिपके नहीं, ठी इस ब्यूटिफुल कॉंटेक्ट फॉर्म यूजरनेम पास्वर इमेल मुबाइल नंबर स्लेक्टिव प्लैन अब प्रश्चनल से करो यहां पर कुछ भी लिख दो मेल यहां पर टिक करो एंड आप इसको कर दो सब्मिट इस तरीके से तो आप देख सेकते हो गाईस आज हमने कम्प्लीट सेमल देख लिया है सो दिस इज़्चा मरए समर्ण पार्ट कंप्लीट हो चुका है अब हमारा हम कंप्लीट सीअज कोर्स देखेंगे So guys, कैसा लगा HTML complete हो चुका है And I really hope आपने बहुत enjoy किया होगा HTML के part को Now, अब हम complete CSS देखेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपको congratulate करना चाहूंगा आपको congrats बोलना चाहूंगा Because guys, आपने dedication दिखाया ठीक है? यही बहुत बड़ी चीज है बस आप उसी तरिके से आप CSS को complete देखे Then हमारा 20-minute challenge आप जरूर देखेगा And आपको बहुत मजाने वाला है All right guys, now we will finally see CSS in one video तो देखे guys, मैं आपको बता जता हूँ कि आज हम क्या-क्या cover करने वाले तो सबसे पहले हम देखेंगे What is CSS? ठीक है? And then हम देखेंगे कि हम किस तरिके से CSS को अपने website में हमारे web pages में उसको access कर सकते है ठीक है HTML के साथ And then हम देखेंगे ID and class क्या होता है CSS में हम देखेंगे background properties क्या-क्या है CSS की Then हम देखेंगे font in CSS ठीक है यह आप देख सकते हैं यहाप यह font family font इस्ता है यह सब हम देखेंगे Then हम देखेंगे text Guys मैं बता जयता हूँ font और text दोनों totally different है आपको इसको एकदम अच्छे से ध्यान में रखना है Then हम देखेंगे links यह link बहुत important है याद रखना Then हम देखेंगे border in CSS Then we will see list List भी बहुत important है Then we will see box model सबसे ज्यादा important तो है box model Then we will see scroll bars यह मैं आपको बता हूँगा Then we will see positioning Guys position बहुत matter करता है And then we will see g index यह भी बहुत होने doubt कोशा है लेकिन यह आज सब clear हो जाएगा Then we will see float Then we will see CSS display Display बहुत matter करता है Then at last we will see cursor And cursor के कितने types होते है आज हम यह सारे topics को guys Cover करने वाले and believe me guys मैं सिर्फ बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूँ मैं आपको यकिन दिलाता हूँ आप इस वीडियो को enter देखे Then आपको पता चलेगा कि यह इस वीडियो में आपको इतना कुछ सिखनी मिलेगा ना जितना आपको बागे कि पूरे CSS के Tutorial Series में सिखने नहीं मिलता उतना आपको सिर्फ मेरे इस एक वीडियो में सिखनी मिलेगा तो चलेगा शुरू करते है और हम सबसे पहले देखेंगे what is CSS क्योंकि यह सबसे important है कि CSS आखिर क्या है और हम क्यूं इसको सीखना चाहरे तो देखिए CSS का फुलपाम होता है Cascading Style Set तो यह CSS किसली उस होता है यह यूज होता है हमारे web document हमारा यह web document है उसको style करने के लिए अब style करना in the sense जैसे अगर आप नए घर खरिटते हो तेक है घर के अंदर की हिस्से को आप क्या करते हो कि इंटेरियर डिजाइनर आता है पुरा color एकदम सजा दाजा देता तो वो क्या कर रहा है एक डिजाइनर है वो इंटेरियर डिजाइनर है जिसका काम है घर को decorate करना उसी तरह के सा आप एक front end developer हो आप एक web developer हो आप आपका काम है कि आप जो यह website बना रहे हो उसको कैसे attractive बना उसमें कैसे color डारू मनलब उसमें ऐसा क्या करूँ कि जिससे वो एकदम attractive दिखे style इस दिखे तो वो सारा काम करता है आपका CSS and CSS का full form क्या guys cascading style set ठीक है and then देखे क्या लिए CSS to control the style and layout of multiple web pages all at once आप guys बहुत सारे web pages को सिर्फ एक CSS के file के थ्रू control कर सकते हो access कर सकते हो वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा ठीक है and then last में यह जानना जरूरी कि आखिर किसने बना बनाया भी और maintain भी कौन कर रहा है group of people जिसको within the w3c worldwide web consortium call the CSS working group वो उनको CSS working group बोलती है तो w3c यही इनको create भी क्यार वो उनको maintain कर रहे तो देखे guys अब हम directly अब theory पे जादा नहीं जाएंगे I know theory थोड़ा बोल लगता है लेकिन theory जानना जरूरी है इसलिए तो अब हम CSS को कैस से यूज कर सकते हमारे web page में हमारे website के लिए तो उसके तिन तरीके होते है ठीक है so there are three ways of inserting a style set पहला है external second one is internal and then third one is inline तो चले guys अब हम directly हमारे code editor में चलते है आप देख सकते हो guys मैं कौन सा editor उसका रहा हूँ sublime text editor ठीक है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उसके उपर मैंने already एकदम detail वीडियो बना है जहाँ पर मैंने सिर्फ आपको कैसे इसको install करना है वही नहीं मैंने इसमें सारे plugins कैसे add करना वह भी बताया ठीक है तो उस सब का link इसमें याँ top पर आपको देदूंगा आप उसको click करके एक बार जरूर देख लिजे और मैं आपको फोल्डर इस्ट्रक्चर दिखा देता हूँ मैं अपना यह देखिए मेरा एक फोल्डर है जिसको मैंने ओम नाम से रखा जिसके अंदर मेरा index.html का एक फाइल है यह मेरे तो आपको उसका extension लगाना पड़ेगा .css for external file internal और inline में आपको दिखाता हूँ तो आप हम directly हमारे text editor पर चलते तो सबसे पहले में आपको दिखाता हूँ कि हम externally किस तरी किस CSS को use कर पकते तो दिखेंगे सबसे पहले में लिख रहा हूँ HTML तो गईस में सबसे पहले क्या करता हूँ simple सा है heading ले देता हूँ जहां पर मैं लिखता हूँ simple से welcome to my channel इसको मैं copy फाइल पात करता हूँ तो मैं आपको इसको run करके दिखा देता हूं ठीक है तो इसको मैंने देखे क्या कि copy file पाथ किया रन किया तो welcome to my channel इतना परफेक्ट आ रहा है ठीक है तो css के थूरू हम इसको एक बाद color change करके मैं आपको दिखा देता हूं पहला हम आप यूज करेंगे external टेक है तो external के लिए यहां पर मैंने आप कोई order है तो आप देखते हैं तो हम style.css के file पर आच चुके तो देखे हैं हमें external अगर यूज करना है ठीक है तो सबसे पहले तो आपको यह जो style.css हमने लिखा है ना इसका link यहां पर हमें set करना पड़ता है तो देखें मैं क्या लिखूंगा lin के link टेक है जहां पर आरे यह रिलेशन के style set and then type उसका type क्या गया है तो वह एक text है जो की एक CSS का file है तो बिसकली वह हमें से text है रहता है और इसका file कौन से है वो CSS इसलिए हमने लिखा type क्या है वसका ठीक है तो basically text forward slash CSS और यह hyper reference है यह hyper reference के हमारा गए style.css हमें यहां पर लिखना है so we will write style ठीक है इसलिए हमने लिखा style.css ठीक है perfect और यहाद रखो कि आपको depend करता है कि आप अपना file कहां रखे हो ठीक है तो मेरे तो देखे एक ही folder के अंदर HTML का file भी है और CSS का file भी इसलिए मैंने directly style.css लिख दिया ctrl s save अब देखे यह जो h2 है ठीक है इसको हम directly access कर सकते है h2 में ठीक है इसको मैंने क्या लिखा guys मैं देखे सिर्फ लिखता हूँ color अभी हम देखेंगे color के है so color मैं लिख देता हूँ red इस सिर्के से ctrl s save किया मैंने ठीक है मैं ब्राजर पर जाता हूँ और यह मेरा ब्राजर इसको मैं जैसे refresh करूंगा 3 2 1 बूम गाइस से देखे कितना सिंपल मैं जूम कर देता हूँ यह देखे color change हो गया तो गाइस यतना इजिए CSS ठीक है देखे हमने external देख लिया अब इसी कोई इसको मैं जैने देता हूँ इसको मैं कर दता हूँ और आपको कमेंट दिखाऊंगा बाद में लेकिन अभी आप देख लिजे ठेक है तो यह था हमारा external तो इसको मैंने comment करते हैं फिर से perfect ठेक है तो internal करने के लिए आपको याद होगा अगर आप जाबाइस के उसक्रिप आपके ब्राउजर इतना आप एडवांस हो चुका है ना उनको समझ जाता है इस्टाइल लिखा है मतलब यह है तुम्हारा CSS तो मैंने style tag लिखा अब मुझे क्या करना है जो मैंने यहां पर लिखा था ठेक है इसको मैं uncomment करके इसको कॉपी कर लेता हूं यहां से और यहां पर इसको मैं चिपका दे तो इस तरके से ठीक है तो आप देख रहे है कि इसका ठोड़व फॉर्मेट सई नहीं है यह तब ही ठीक है आपको समच जाएगा कि एक्टर मेंने केस्ट्रू सेलेक्ट किया है जिसको मैंने कलर दे दिया रएट वर्ट इस्टिट ऑफ रएट अप मैं दूँगा इसका ब्लू ठीक है इस तरके से मैं लिख दे ब्लू तो यह जो मैंने यूज कर आओ यह मैं अब हम देखते इसको इनलाइन कैसे कर सकते है आपका वह जिस एलमेंट पर वोक कर रहे हो समझ यह यह एक टूए आप इसको एलमेंट भी बोल सिष्ट पर वहाँ कर रहे हो वहां पर आपको लिखना पड़ेघा इस तरके से इस्टाइल आपको लिखना है इक यह डवल सब्सक्राइब करें तो यह होता है इनलाइन तरीका ठीक है इसको मैं जैसे रिफ्रेस्ट कुरूंगा इसे वेलकम टू चैनल माई चैनल था पर टेक्निकल चैनल तो इस तरीके से इंसर्ट कर सकते को अपने वेब पेज के अंदर यह वेब पेज की वोड़ों में क्योंकि यह एक वेब पेज है ठीक है लोग इसको ऑनलाइन वो एक्सेस कर तकते हैं ठीक है इस तरीके सामने गए तिन तरीके देख लिए ठीक है अब हम हमारे वापस इसमें चलते हैं हमारे पावर पॉइंट सब्सक्राइब देखते हैं सेकेंड क्या है और राइट दूसरा है css id and class and believe me कैसे बहुत सिंपल है आईडी कभी उसकरना है तो देखे आईडी आपको तब उसकरना है जब आप किसी एक सिंगल या एक पर्टिकुलर एलिमेंट को एक्सेस करना चाहते हो समझ रहो जैसे अगर 10 लोग खड़े 10 में से 9 एकदम लंबा है एक सबसे छोटा है समझ रहो तो आप छोटे वाले को आईडी दे दीजे बाकि लेकिन जो छोटा उसका थोड़ा अलग प्रापर्टी होगा थोड़ा फुर्तिला होगा है कि नहीं ठेक है तो इस तरह किसे एक आईडी बोले तो एक सिंगल और एक पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर इंदर सेंस एक यूनिक होन अची बंदा वो यूनिक हटके यां हटके वाले बंदे को आईडी देदो तो आईडी यूस पर सिंगल और हटके लोगों के लिए क्लासेस मनलब जून जून बना गयाते है ना जो मनलब मिलता जूलता और मूस्ट सिमलर प्रपर्टिस हो तो उनको क्लास देदो आप समझ लेए तो इसको अभी हम देखते ठीक है तो इसको इंडेक्स को इधर रखा इसको इधर रख दिया है तो सबसे बहुत हम आईडी देखते है तो आप देख सेकते मैं एक हटा देता हूं यह इनलाइन जो मैं उसको मैंने हटा दिया ठीक है अब मेरे पास एक एक एच्टू टैग है जिसके अंदर मैंने लिखा वेलकम सब्सक्राइब अ को सब्सक्राइब लिखने लेकिन किसी एक को बहुत सारे जूड में को अगर एक अलग दिख रहा है न उसको आईडी देतो बाकि सब्सक्राइब दोनों का काम एक है लेकिन अगर आपको आईडी वाले को एक्सेस करना है you have to write हैस्टेग आपको हैस्टेग लिखना जरूरी ठीक है हैस्टेग माई फर्स्ट आईडी इसको मैं कॉपे करता हूँ यहां पेसको मैं पेस्ट कर जाता हूँ अब भी जो मैंने इसके साथ किया तो से मोही मैं वापस करने आला हूँ अब चॉलर कर दूँगा ठीक है अब इस टाइम मैं कलर चेंज करने आला हूँ पिंग और एक है और तो मैंने क्या लिखा यह आईडी यूज करा हूँ सो मैं ब्रावजर पर जाता हूं इसको रिफ्रेस्स करता हूं अब मैं class दिखाता हूं आपको तो इस तरहरे से class लिखा ओल्राइट ठीक है अब ये जो id लिखा इसको मैं हटा के कर दूँगा class ठेक है आपको लेकिन फंडा समझ चुक है ना id is for unique element and class is for specific general तो मैंने class लिखा लेकिन इतना यादर को अगर आप id यूज़ करते हो आप हमेशा यूज़ करोगे यहाँ पे hashtag ठेके लेकिन अगर आप class यूज़ करते हो so you have to write dot समझे यह access करने के लिए तो आप इस तरह के से access कर सकते हो समझ रहे मैंने आपको पहले दिखाया था कि अगर आप कोई भी element html का उसका आप directly h2 लिख दीज़े कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन class दे रहे हो तो dot id दे रहे हो तो hashtag simple so इसको मैं color pink के बाद इसको कर देता हूँ मैं yellow perfect ठेक है यह देखो class है class को हमें सा dot access करते हैं मैंने लिख दिया है yellow अब यहां पर आगर मैं refresh करूँगा देखे ठेक है yellow हो चुक है तो मैंने आपको कितने अलग अलग तरीके से दिखा कि हम कैसे CSS को apply कर सकते है ठीक है all right apply तो तीनी तरीके से कर सकते है लेकिन कैसे अब उसको access करते है element को हम html के ठीक है perfect तो हमने क्या देखा गाइस classes भी देख लिए id भी देख लिए अब हम वापस हमारे powerpoint पर चलते हैं देखते कि क्या है दूसरा ठीक है तो देखे classes and id देख लिए और यह बोल रहा है background property गाइस background property बहुत matter करता ठीक है तो देखे background property देखने से पहले आप भी आपको मैं दिखा रहा था color ठीक है तो लेकिन आपने notice कहा कि मैं color में क्या यूज कर रहा था एक particular value color का नाम लेकिन हम hexa value भी उसकर सकते है जो कि basically six digit के होते है और वह होता है from 0 to f it means 0 to 15 0 से 15 कितना section हुआ की नहीं ठीक है तो उसी तरीके से guys हम hashtag hex value भी लिख सकते है and RGB value it means red green blue तो basically इसकी 0 से 255 0 से 255 0 से 255 तो यह होता है RGB तो color कौन तीन तरीके से उसकर सकते है करने के तरीके बहुत है but mostly हम यह तो color का नाम directly देंगे या तो उसकी hexa value या तो RGB format में तो आप हम background property देख लेते and background में कौन-कौन सा वह हम देख लेते चले गईस यह देखिए मेरा यह हो चुका है HTML का file और यह मेरा CSS का file ठेके तो देखे सबसे पहले मैं क्या करता हूँ आपको background दिखा देता हूँ जो उसके लिए मैं क्या करता हूँ गाइस में एक दीव ले लेता हूँ पाफेक्ट ठीक है इसको मैं class देता हूँ background back image लिग देता हूँ ठीक है इस में ढॉड़ा साब ऐसा कर देता हूँ ठीक है पाफेक्ट तो क्लास का नाम लिखना इसको मैंने इस त्रीके से लिख दिए तो सबसे पहली प्रॉपर्टी ये बैग्राउंड कलर ठीक है लेकिन उससे पहले हम देखेंगे विद्ट तो देखें ये भी आपको नया से नहीं मिल रहा है कि बैग्राउंड आप CSS में भ ठीक है यह आप डेश्टॉप में देख रहे हो यह आप LED TV कहीं पे भी देख रहे हो तो आपका जो यह आप देख पार रहे हो वह 100 वीज कहलाता है समझे और राइट अंडेट वीज मतलब यह यह वाला इससे यह देख पार यह बॉटम यहां तक जितना यह इससे यह 100 walisыл me般 तो leg ऐसो में रहा है कर देता हो यहां पर यहां पर इपको में चंध छीव कर देता हुँ तो सबसे पहले हम देखने वाले ऐग्रॉंड में कॉर जात, बेज़ग रांड कलर सेट हो चुका है ठीक है तो इस ते के सामने इसका बैग्राउंड कलर सेट कर दिया अब चाहिए आप बैग्राउंड कलर ग्रीन नहीं अगर आपको चाहिए ब्ल्यू आप सिंप्ली ब्लू लिख दीजे कंट्रोल एक सेव यह देखिए इसको मैं रिफ्रेस्स करूंगा यह ब पैडिंग भी कह सकते हो हम अगे डिफ्रेंस देखेंगे क्या होता है मार्जिन क्या है यह पैडिंग क्या देखिए तो सबसे पहले अगर आप कभी भी अपना वेबसाइट बनाते हो आपका पहला काम होना चीए यह यूनिवर्सल ओपरेटर एस्ट्रिक्ट ठीक है तारा क को जी भो लिए आप इसको आपको क्या रिकना सिंपल्शित मार्जिन आपको लिखना है मारजिन इसको देना 0 I mean 0 मल्ण मूझे बिल्कुल चाहिए नहीं पैडिंग देना जीरो पॉपक्त आब आगा इसको मैं यहाप रिफ्रेस्न करते कि जो हमें सब्स्रेस दिक रहा तो आपको नहीं देख रहे वाटा में आपको दिख रहाओगा वो एक्टर में देखने का रीजिए निए कि मैंने पीपीटी ऑन करके रखा वा तो उसके कारणर दिख रहे तो अभी एक्सटरा जुर्ब मार्जिन हो आप हमें नहीं दीखा तो इस तरह के सामने बेगरॉण का पहला प्रॉपरीटि देख लिए जो की है बेग्रांड कलर थीकर तो गाइस आप दूसरा देख लेते हैं दूसरा है इसीमें ही हम दूसरा देखते हैं बैग्राउंड इमेज है तो मैं आपको आप बैग्राउंड इमेज दिखाता हूं वह बैग्राउंड इमेज क्या होता है तो बेसिकली आप बैग्राउंड इमेज देख सकते हूं यहां पर इसके थुरू हम एक इमेज को एड़ कर सकते हूं तो इसको मैं पुरा कम्प्रीट से ले रखा है लोगो फोटो एंद फोटो टू ठीक है तो यहां पर मैं सबसे पहले एक लोगो करके इमेज ले रहा हूं ठीक है लोगो डॉट आप देख सकते पी एंजी फॉर्मेट में इस तरके से मैंने सिप आप दूसरा प्रॉपर्टी इसको जो कि बैग्राउंड कृषिक है इमेज दो में दिखाई दे रहा है लेकिन एक क्या करता है इसको मैं कमेंट कर देता हूं या दरको किष्का मैं कैसे करना है आपको क्या करना है एक फ़र्वर्ड इंड स्टिक्त फिर वापस और टीट्रिट आर चित ठीक है ।िसको हैशर रहके देख सर currently और फो यह मेरा एक इमेज है ठीक है इमेज की साइज कम है कोई प्रावलम नहीं लेकिन वह रिपीट हो रहा है अच देकिए यह आला यह वाला यह क्या एक मा होरी जोन ली रेपीटेए पहले टेमर पास्च फार्टी जिसका नाम है बैग्राउंड रिपीट कर तो देखिए लके लेकिन अगर आपको रिपीट नहीं चाहिए तो बस आपको क्या करना है जिरो लिख फिरो्ते जिरो लिख इगे देगे दाए रिपार नहीं चाहिए मुझे त 54 देखे कितना सिंफ अहीं पर ficar आमें आपको नहीं में तो तो horizontal repeat चीए तो क्या लिखो गया डश हाइपन ने तो X इस इस रिपीट करना है आपको सिर्फ horizontally मैंने आपको दिखाया तो horizontally माने एक parallel line की तरह यह देखेए इसको हम बोलते है आप में इसे बहुत तो ने देखा होगा यह रिपीट एक्स रिपीट लेकिन आपको कन्फूजन आउगा भाई यह क्या होता है देखो कितना सिंपल होता है ठीक है इसको मैं रिफ्रेश करूंगा तो बंद हो जाएगा नीचे इसको और में छोटा करूंगा तो आप देख सक कितना सारे हैं तो इतना सिंपल था बेग्रांड रिपीट बेग्रांड कलर एंद बैग्रांड इमेज और democratic के यह ब्रेटिए हुआ लेकिन यह बोनस के लिए मैं आपको दिखा रहा हूं कि अगर आपको पर्फेक्टली एकडम सेंटर में त्री और सिर्फ एक इमेज को दिखाना है तो एक लाइक बनता है इसको ठीक है इतना हुआ मैं वापस जाता हूं इसको मैं कमेंट कर दूँगा क्योंकि यह CSS3 की प्रॉपर्टी लेकिन आप में से बहुत हो नहीं देखा हूं का पैरेलैक्स वेबसाइट ठीक है तो गाइस क्या होता है पैरेलैक्स वेबसाइट बिसिकली वह कुछ की एक बैग्राउंड ठ या एक पैरेग्राफ ले लेता हूं इसको मैं डमी टेक्स जेदेता हूं ठीक है इसको मैंने किया बंद प्रॉपक्ट इसको यहां से में यह जो मेरा पीटेंवरा ऑख कर दाहां चूथे dedication अभी मैं आपको run करता हूं मैंने अलड़ेड क्या किया है को मैं आजा है रिफ्रे इस तरह से मैंने फोटो लिखा चंट्रोल एक से यहां पर जाता हूं रिफ्रेस्ट करता हूं पॉफफेक्ट ठीक है इसको मैं आप देख सकते हैं इमेज दिखाई नहीं देरा हूं उसका रीजन यह है कि मैंने प्यूज लिखा जब की वो क्या देखिए जे पी जी फॉफेक इसको यहां पर जाता हूं और मैं रिफ्रेस्ट करता हूं पॉफेक्ट देखिए गाइस एकदम अच्छे से दिखाई देरा है ठीक है लेकिन एक चीज दिखाई देरा है यहां पर नीचे कितने छोटे छोटे चोटे तो यह 100% है मैं लेकिन 200 कर दूँगा अब एक चीज न लिखा रहा हूं ठीक है तो मैंने बेसिकली क्या लिखा कि मेरा जो इमेज हंडेड़ बाई हंडेड़ मैं चीए अब मैं जैसे रिफ्रेस्ट करूँगा देखिए पॉफेक्ट हंडेड़ आ चुका है ठीक है तो यहां पे जो नीचे यह दिखाई देरा आपको दीख भी न बिखिया आपके नीचे चिपका दिया मैंने इसको मैं आप क्या करता हूँ बैक इमेज वान एक सेकेंड के लिए मैं बैक इमेज लिख जाता हूँ यह देखिए मेरा टेक्स्ट उपन नीचे और लेकिन इमेज उदर ही है तो इसको हम बोलते पैरेलाक्स वेबसाइट अब आपको इसमें एक और जादू दिखाता हूँ कि यह कि मैंने देखिए जो मेरा सबसे नीचे वाला डिप उसका मैंने ग्लास का नाम चेंज करके बैक इमेज वान किये तो इसको मैं जिट्टू कॉपी करने वाला हूँ इसको यहां पर मैंने कर दिया पेस्ट इसको मैं इसको बोते प्याल्यक्स वेबसाइड जहां पर एक इमेज के उपर दूसरा इमेज आ जाता है और टेक्स्ट उसके वी उपर आ जाता है इस इस इसको पट पर परिबसाइड और अगेस तो हमारा जो बेग्राउंड पॉपर्टी था वह और कंप्रेट हो चुका है नो व्र directly move to our font ki property ठीके तो font के अंदर कौन कौन सी property उसको देखते हैं सबसे पहले इदेखे बैगरांड हो गया अब हम देखते हैं font की property ठीके so font के अंदर आता है font family font style font variant so font family basically font कौन सा आपको यूज करना है ठीक है वो बताता है font style मतला आप उसको कैसे करना है यह अब्लिक करना है font variant मतलब आपको इसका ठीक है एक ही रहता है ठीक है font variant इतना matter नहीं करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ small cap से रहता है and then font size यह एकदम important guys मैं आपको बताते हैं तो सबसे ज़्याद important font family font size and font weight यह font style तो नकली है ठीक है लेकिन मैं सब आपको करके दिखा तो देखें font family किया मैं आपको font family direct करके नहीं दिखाऊंगा direct आपको online कैसे आप ले सकते हो दिखा तो देखें यहां पर आपको जाना है Google font में मैंने आपको बोलागा आज आज आपको एक video में सब कुछ सिख नहीं मिलेगा ना जो बाकी के पुरे सीरीज में नहीं सिख पाओ गया ठीक है तो देखें Google font लिखा मैंने simple आपको भी Google font लिखें पहले वाले पे click करना है ते इस तो मैंने Google font क्लिक क्या और एक मैं कंस करता हूं मुझे कौन सा इकां सब कर एक अब कुछ भी लिए अवे ऐसा कुछ निये एक काम करता है ये झिए यह लिन by नाम भी नोटेवल ठेक इसको ले लेते हैं इसको मैंने देखे इस जगे पर मैंने इसको सेलेक्ट किया जो मेरा प्लस था भी मैनस होगी है यहां पर मैं जाता है इन्होंने एक लिंक दिया तो आज आप यह भी सिक्रों कि कैसे हम ऑनलाइन दुसा गोगल पॉंट यूज कर सक और यह जो इतना लंबा चोड़ा लिखाने यह मुझे निची मैं सिंप्ली चाहता हूँ कि आप लोग का बहुत बहुत स्वागते मेरे चैनल में जो मैं हमें सहाओ लिखूँगा वैलकम टू माइट आपको वेलकम टू माइट चैनल ठेके अन इतना कि एव गइस की स्मालि सब्सक्राइब करते हो कभी नगभी तो आएगा है कि नहीं समझ रहे हो ठीक है इसको मैंने लिखते एक पैरग्राम आई आई होप आपको दीख रहा है यह क्योंकि मैंने बहुत कम कर दिया था उसका इस पेस और यहां से भी मैं एक्स्ट्राइब साथा देता हूं अंच और पी यूज़ करने के लिए मैंने एक लिंक यूज किया यह मेरा पी है एक सिगल देता हूं आईम है अई अपको यह यह यहां इसको उपर लाला रहने दिजिए और आई को यूज करने के लिए हैस्टैग वो इडी का नाम इस तरही से पार्फेक्टेख है यहां पर देखे गाई इन्हों ने एक और दिया है font family तो basically font family में मैंने लिख जाया इस्टर के से ठीक है तो पहली property यही है font family जहां पर मैंने बोला अगर notable वाला मुझे नहीं मिला तो sensory वाली जो font उसको apply कर देना तो मैं ब्रॉजर पर जाता हूँ आप देख सकते मेरा ब्रॉजर इधर है और देखे इसको मैं रिफ्रेस करूंगा ठीक है बूम गया से देखा अपने मैंने कौन सा फॉंट लिया था ये वाला देखे गाई तो apply हो चुका तो इससे किसा फॉंट को apply कर सकते हो ठीक है तो यह कि small caps करके ठीक है इसकी value क्या है small caps एक capital लेटर होता है तो यह आपका जितना भी छोटा वाला लेटर है उसको capital में कर देगा लेकिन छोटा वाला capital I mean यह देखे पहले से capital है लेकिन इसको मैं refresh करूंगा देखा क्या हुआ यह capital में ही है लेकिन उसका size reduce कर दिया उसकी जो actual size थी वो कम कर दिया ठीक है so font variant होता है यह दूसरा देखा हमने we will see font size ठीक है font size लिखने के भी बहुत सारी तरीके हां आप pixel में दे सकते हूँ EM में दे सकते हूँ REM में दे सकते हो ठीक है guys तो मैंने ओर्रेड इसकी उपर वीडियो बनाया मैं लिंक उपर दे दूंगा आपको तो ठीक है तो हम क्या करते हैं 2 EM लिख देता हूँ so basically 1 EM equal to 16 Megapixel 1 EM is equal to 16 Megapixel sorry guys Megapixel नहीं pixel only Megapixel तो मोबाइल का कैमरा ठीक है Megapixel नहीं ठीक है इतना आपको याद रखना है कि 1 EM is equal to 16 pixel perfect मैंने 2 EM लिख दे तो font size जो वो 2 EM का हो जाएगा देखे बढ़के 2 EM हो चुक है इसको मैं ठीक है 100 कर देता हूं कुछ तो कुछ सिर्गे से दिखने वाला है ठीक है 100 में लेकिन ठीक है बड़ाई ठीक रहें दो ठीक है तो हमने क्या देखा हमने देखा font family font variant ठीक है font size देखा now we will see font style font style font style आप देख सकते font style को basically आप italic इसको रिफ्रेस करोगे तो देखे गाइस italic हो गया यह तो यह होता है font ठीक है तो आप हम देखते है font वे तो यह देखे बहुत सिम्पल आप यह आप समझ रोगी CSS पता किया है समझ रहें मैं अगर आप आपने सपोज एक नया घर ले लिया ठीक है अब आपको उसको color करना है और आपके पास color के डबबे भी रखे और किस ने बोला कि भाई मुझे एक आमको रेड कलर लगा दो यार आप इस पे तो आपके अगर आपके पास red color पहले से ही है पस आपको यह याद रखना है कि red color मतलब क्या अगर आपको color ही नहीं मालूँ है आप red के बिदले black color उठ पास हमें already हमारे पास सब कुछ है जैसे आप मैंने बोला मुझे italic करना है तो font style italic लिखा italic हो गया अब मुझे font weight उसको बढ़ाना बोल्ड करना है so font weight उसके लिए होता है so you can simply write bold, bold, light, lighter, bolder इस सब आप लिख सकते हो तो इसको मैं जैसे refresh करूंगा देखे कैसे और पहले से एक bold था उपर से और bold हो गया यह ठीक है तो यह होता है bold ठीक है आप इसको चाहतो ऐसे 500 भी लिख सकते हो I mean आपको यह सिर्फ value देना है 100 to 900 इसको मैं जैसे refresh करूंगा देखे कैस पतला हो गया इसको मैं 100 कर देता हूं ठीक है तो basically 100 means light यह देखे कैस पतला ठीक है आप इसको चाहिए तो यह तो यह से lighter भी दिख सकते हो नहीं तो light भी दिख सकते हो लाइटर लाइटर मन्तब कैसे पतला ठीक है यह जो मैंने फॉंट उसके आपको इसमें क्लियर पाता ही नीचल दाए सच बोलो तो मैं ठीक है तो मैं कोई दूसरा फॉंट ले लेता हूं लेट से यह वाला यह नोटो सेरिक जो भी फॉंट है इसको मैं क्लिक करता हूं ठीक है इसको मैं इस नोटेवल को से कैंसल कर देता हूं इसको मैं वापस सेलेक्ट करता हूं आपको साइड हो चुका है कि अगर आपको font use करना तो instead of this आपको खाली वो लिंक कॉपी कर देना है इसोटो裡面 को कॉपी करना है आपको फॉन्ट फैमिली को मैंने किया कॉपी आपको इस्टाइल और सेसेस पर जाके खाली उसके बद दे ये वाला फॉन्ट फैमिली रख दिना पॉपेट देखे अब अगर इसको मैं रिफ्रेस्ट करूँगा गाइस तो आप देख सकते हो कि ये इसका धांचा चेंज हो चुका है देखे कितना पॉफेक्ट दिखा दे रहे ठीक है तो हमने फॉन्ट में क्या क्या देखा गाइस हमने देखा फॉन्ट फैमिली फॉन्ट वेरियंट साइस स्टाइल वेट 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 आप बोल्ड लाइटर नित आफ अंडेड से 900 की बिच देख सकते हो ये अंडेड से 900 की बिच आप देख सकते हैं इतना पतला अब सबसे मैक्सिमुम जाता है 900 900 में जैसे कर दूंगा यह देखे के बोल्ड हो गया आप देख सकते हैं तो यह होता है फॉन्ट फैमिले ठीक है तो गाइस अब हम देखते कि फॉन्ट के बाद क्या आता है हमारा फॉन्ट के ब कर सकते हैं समझें तो इसको मैं हटा जैता हूं इस तरह के से पॉफेक्ट और गैसा आपने चीज नोटिस किया गया है यहां पर मैंने इसको प्लोज नहीं किया तो उसके बावज़द भी चल रहा है उसका रीजन यह ता कि नीचे कोई दूसरी प्रॉपर्टी नहीं थी अ मैंब वापस यहां पर जाता हूं और देक्स्ट इसको मैं ख пропयंख सते नहीं होग सकते तो वापस बैक्तू नॉर्मल जाता हूं यहां पर जाता हूं आ यहां पर जाता हूं यहने घिखने इस तेक्स तेट्स मेंने लिया है न उसको मैं रहने देता हूं कर निघर टेक्स वाल को मैंने किया कपी या दर को वह एक आईडी है तो यहां पर मैं जाता हूं इसको मैं फांड फैमिली मैंने कॉपी किया ठीक है यहां पे गया रुसको मैं इस तरगे से चिपका दिया तो बैसिकली यह मैं टेक्स्ट वाला नहीं है यह फॉंड की प्रॉपर्टी लेकिन बस लूप अच्छा देने के लिए मैंने यह यूज कर लिया ठीक है कुछ इस तरगे से वह इसका ठीक है यह पहला थह ऄओ लां दुसरा था लेकर इस पेसिंड करके वैसिकली लेटर इस Multipra स्पैसिंग मंदब यह तो यह concern आप अब आप लेटर स्पेसिंग मलब यह देखे डबलू और ए की बीच में डिफ्रेंस आ जाएगा जैसे मैं लिख देता हूगा इस फाइब पिक्सल तो खुछ जादी हो जाएगा तूदे देखे अब देखे आपने एम और वाई की बीच ती और ओ की बीच तो यह होता है लेटर रिस्पेसिंग उसी त्रकेसे हैँ तनी कि इसको में रिफर्ष करूंगा यह देखे गएक अगर आप को इतना डिफरेंस पता नहीं चला तो मैं 5 कर देता रहिए आप देख से तो गाइस मैंने जैसी 5 लिखा कित की पॉपर्टी ठीक है देखे एक डायरेक्शन भी होता है समझे तो डायरेक्शन में आपको क्या लिखना राइट टू लेफ्ट आर टीये तो बिसिकली राइट टू लेफ जैसे रिफ्रेस्ट करूंगा यह देखे गाई इसको कम जूम कर जाता एक सेगे यह आपने देखा क सकत बीसिकली राइट तू लेफ्रस्ट मलब राइट साइट से जा लेट साइट को तो यह राइट साइट से चिपक गए वहहीं अगर राइट टू लेफ्ट की पाल्द आ डशू नेरीबर टू रहétais सका में रिफ्रेस्ट करूंगा बूम गाज देखे कितना सिंपने अब क इंडेंट तो बेसिकली टेक्स इंडेंट क्या होता है कि अगर आप कुछ पैरेग्राफ लिखें आप लेटर लिखें तो आपको याद होगा कोई भी लेटर लिखते है तो पहला लाइन में वो थोड़ा से एक स्पेस देता है तैब देता है ताहिकि लगे हां यह बहुत सही मैं लिख रहा है तू दा प्रिंसिपल माई नेम इस यह फिर हम उसके नीचे एक्दम पर्फेक्टी लिखते न कॉपी में अगर आपको याद होगा तो पहला लाइन में थोड़ा है स्पेस रहता है वो आम ही यहां से मिलता है तो आप लिख से कुछ भी लेक्स से 10 पिक्ष मैं इसको वापस कॉपी करता हूँ ठीक है इसको मैं चिपका देता हूँ और टाकि आप लोग को ज्यादा दिखा है देखिए कम जूम करता है आपने देखा यह क्या है काईस आप कभी भी कुछ भी पैर लिखते हो तो क्या होता हमें इसा पहला लाइन का जो एक स्पेस रह है ना टेक्स एलाइन सेंटर लिख सकते हो फहले तुमें लेप्ट कर देता हूँ ठीक है तो मैंने क्या रिफ्रेश्ट यह देखिये एक्शन मैं दिखाई नहीं देखा है क्योंकि एस टेक्स एलाइन से जा रहा है यह डारेक्शन भी में हटा देता हूँ कूंकि से सब आ गए ठीक है अब उसी तरह किसे अगर आपको एकदम पॉफेक्ली सेंटर में सही तो यू आपको करना है अगर अपरकेस तो मैं रिफ्रेस्ट करूंगा भूम गाई से देखिए सारे के सारे अपरकेस हो गए इतने होते हैं टेक्स के अंदर जाम ने देखा फॉंट फार्म तो अल्रेड फॉंट में तो कलर लेटर स्पेसिंग वर्ड श्पेसिंग डैरेक्शन टेक्स्ट इंडेंट टेक्स्ट एलाइं टेक्स्ट ट्रांस पॉंट ठीक है अगर आपको लगे कि मेंने कोई मिस किया तब से चार पोपर्टी होती एक होता है लिंक मतलब अभी तक आपने लिंक पे क्लिक किया अब दुसरे पेज पहर चुके हो तो वह विजिटेट हो चुका है हुबर मतलब अभी आप देख सकते हैं मैं इस पर अभी भी एक डेमो डॉट प्यच्प रिफ्रेंस लिखा है उसके अंदर सिंप्लिद इस लिंक लिखा थेखे तो यह सारा का सारा केल सिर्फ दिशी जर लिंक की उपर है क्योंकि देखेगा यह जो एंकर टैग है न इसको मैंने क्या किया देखे पहला वाला लिंक है ठीक अभी है मैंने पढ़ा था लिंक मैंने आपको बताया था लिंक जिसमें मैंने यह दिखा कि यह अनवीजिटेड लिंक है तो वह कलर दिखाई देगा रेड जैसे उसका कलर हो जाएगा यह जब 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 मैं अपने माउस को प्रेस करके छोड़ दूँगा तो वह हो गया विजिट वो उसका उसका पूर्ट हो जाएगा तो इसका फंड़ा सबसे पहले बातय के इतना ही नहीं होता है सबसे मैंने बताया था अगर कुछ भी अभी ते कुछ तो विजित नहीं इत्मिंस कलर रेट होवर करने पर कलर हो जाता है उसका यलो में जुम कर रहा देखे अभी बहुत तो को कंपूस पता कि दे रहाता है वो यह सुचते भई यह एक्टिव का होता है देखे एक्टिव में आप को बता तो जब आप इस पर क्लिक करने करे क्लिए माज को माउस को प्रेस करते हो ला तो उसको छोड़ना नहीं है आपको करें करके रखे आप मैंने एक्टिप को बिल्वार फिर दिया था कि ए तो तो उसके लिए देखो क्या करना है यह इस पेस में विजिट कर चुका हूं थापा टेकनिकल डॉट का मेरे वेबसाइट पे में विजिट कर चुका हूं तो अब इसको मैं देमो.php के बतले अपना वेबसाइट का लिंक दिया दूंगा यहां पर विजिट कर चुका हूं और मैंने कोड में यह लिखा कि अगर विजिट हो जाता तो कलर कर दूंग तो यह होता है लिंक ठीक है अब हम देखते दूसरा क्या गाई दूसरा है बॉर्डर इंपोर्टेंट है और आप सब के लिए जो बार बादर रेडियस बॉर्डर रेडियस होता है css3 के अंदर css में बॉर्डर रेडियस नहीं होता है समझ रहो मतलब बनाया ही नहीं गया था लेकिन बोनस है तो मैं आपको बताऊंगा बॉर्डर रेडियस क्या होता है तो देखें गैस बेसिकली बॉर्डर होता क्या है ठीक है तो दा बॉर्डर पॉप होता है तो हम बोर्डर को धे सकते हैं वह बौर्डर का स्टैल देख सकते की अब इसको मैं देंगे इसे रहें और इसको वह देखेंगे तो इसम इस आगए हैं यहां पर खाली रहने देता हुँ कुछ ने मुझे लेना देना नहीं इसको मैं कॉपी करता हूं ठीक है यहां पर याद है मैंने क्या लिखा था इसको क्या लिखा गाइस मैंने क्लास इत मेंस आपको यूज़ करना है डॉट जस्टू एक्सेस उसको मैंने क्या कर दूगा एक विल्ड दे दूँगा कि आपको याद होगा बैग्राउंड कलर हमने देख चुका है इसको मैं क्या करता हूँ काई तो इसको पहले तो मैं जूमक म कर दूंगा इसको जैसी अच्छा रन इसलिए नहीं हो रहा क्यों कि यह से तो मैंने से शेब किया वाट यहां से नहीं किया था मैंने ठीकर वापस आता हूं इसको मैं refresh करता अधाय देखिए 100 पिक्सल हंडेड कुछ इस तरके से दिखाई दे रहा है लेकिन आप नोटिस करो हुं refresh perfect इसको बोलते हैं simple एक box लेकिन इसमें border तो कुछ था ही नहीं तो border क्या होता है देखें तो guys अब हम border देखते हैं इसमें ठीक है तो देखे अब simply याद रखो कि border की क्या हमने देखा border style, border color, border width ये त्यों को आपको आपको एक साथ लिखना ही पड़ेगा तब भी आपको इफेक्ट दिखाए देगा और सबसे पर तो विड विट मतब यह जो दिखाए देए आपको यह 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 जो लाइन है यह ग्रे कलर रहे ब्लैक की भी चीक है एक बॉर्डर है यहां पर भी बॉर्डर देख सकते हो तो ब मस्ली लोग व्युव लिख्ते है ओर्ड हम यह देखेंगे कि ने टैप्स के उलते है मैंने कहा बॉर्डर विद्फ फाइपिक्सल बॉर्डर का कलर लिखा ब्लैग बॉर्डर का स्टैल कर दिया इसको मैं जैसे रोकौ्र कर द्टा हो इसे जुम कर दा हूं आपको दिखाए इससे इतर के से dotted है, then we have dashed, तो ग्यास इसका link मैं आपको नीचे description में दे दूँगा, मेरे website पर आप वहाँ पर देख लिए कितने होता है total, ठीक है, तो यह होता है border, alright, guys यह जो आपने इतना लंबा लिखा न अभी, आप इसको simply एक लाइन में लिख सकते हैं, इतर के से देख सकते थे, इसको मैं कर देता हो, refresh, आप देख सकते हो गाई, यह property यूज नहीं होगा, क्यों हम चेक करते border, 5 pixels, solid, dash, alright, guys, कैसे होगा, solid और dash, दोनों के, दोनों border के style है, हमे, solid तो ठीक है, हमें मिलगा, लेकिन dash वाला नहीं थी हमें, ठीक है, हमें यहाँ यहाँ पर कैची color च सकते हो, यह देखे गाई, ठीक है, आपको solid नहीं चीए, आपको dash चीए, ठीक है, आप dash लिख दीजिए, इसको में refresh कर दीजिए, पाफेक्ट, तो यह होता है border, ठीक है, हमने border देखा, alright, अब हम देखते कि आप हमारा दूसरा क्या, alright, border radius, border radius यह बेसिकली होता है, ठीक है, आपको simply border radius लिख देना है, यह देखे, अब आपको कितना चीए, 10 pixel लिख दीजिए, तो 10 pixel, it means क्या होगा कि यह जो कोना दिखाई देखाई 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 नहीं देखाई, यह इसको मैं कर दता हूँ, 50, इसको refresh कर दता हूँ, देखे, alright, इसको बोलते border radius, alright, अब हम देखते हैं कि दूसरा क्या है, alright, क्या है दूसरा list, कैस मैं बता देता हूँ, list बहुत ज्यादा simple है, लेकिन साथ ही साथ उतना ही important भी है, ठीक है, तो list style type क्या करता है, वो देख लेते हैं, alright, इसको मैं हटा देता हूँ, border को इस तरी के से, ठीक है, अब यहाँ पर list ले ले लेता हूँ, ठीक है, तो इसको मैं हटा देता हूँ, एसको मैं हटा दयता हूँ, alright, तो सबसे फेहले हैं हम UNORDERLIST देख लीते हैं, ठीक है, so मैंने रूसरा लइन लिखा, के से दिखाई दे रहा है ऑर एक्षल मैं या दव्कों जब भी आप लिस्ट लिखते हो चाहे वो तो चेंज करने के लिए हमारे पास एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है लिस्ट स्टैल टाइप यह बाई डिफोल्ट क्या है सरकल है आप चाहे तो गैस इसको आप सरकल दे सकते हो ठीक है स्क्वाइल दिखा मैंने अब ध्यान दिजाए इस पर ध्यान दिजिए सर्फ भूम अब ऐसे देखे क्या हो इसका हो चुका भी है स्क्वाइल तो यह होता है लिस्ट स्टैल टाइप जहां पर आप उसका स्टैल का टाइप चेंज कर सकते हो पहले सरकल था नाव इट्स कॉल्ट और स्क्वाइल ठीक है तो गैस यह जो हमने देखा यह देखा अन ओर्डर के ल तो मैंने लिख दिया अबाउट को मैं और एक मैंने इसको तीन बाल लिखा यहां पर जाके आप में क्या लिखता हूं वेल तो एक काम करते हैं सब हम पहले तो यह देख लेते की वेल कैसा दिखते है इसको मैं जैसे रिफ्रेस करूंगा बूम गाइज या दरको और स्टाइल चेंज कर सकते हो तो उसके लिए देखो क्या लिखना है लिस्ट स्टाइल टाइब आप देखो रोमन या तो अलफा अब दोनों में से कर सकते हो लेकिन उसको भी आप या तो लोर अलफा कर सकते हो ठीक है इस तरह के से लोर अलफा लिखूंगा मैं रिफ्रेस आप बतले आप इसको लोवर कर सकते तो यह होता है हमारा लिस्ट ठीक है इतना ही था लिस्ट में अब हम देखते क्या है दूसरा बॉक्स बॉक्स मोर्ण बहुत बहुत इंपर्टेंट मैं अब आपको बता करने अब हम दिखते सेगां अब पैडिंग मतलब आपका जो content है और जो आपका border है उसके बीच का space को अगर आपको increase decrease करना है आपको padding use करना पड़ेगा property अगर आपको border की outside की जो space है उसको decrease increase करना है देन आपको यूश करना पड़ेगा margin I know theory में आपको थोड़ा कम समझा ठीक है यहां पर में एक डिप लेता हूं सिंपल सा ठीक है इस डिप को गाइस में एक नाम देने वाला हूं बॉक्स मॉडल करके ठीक है आप कुछ भी नाम जैसे आपके उपर डिपेंड करता है यहां पर में इंपूट फिल्ड देने वाला हूं इंपूट शिए पहले घया क्या करता हूं एक लेवल देदेता हूं युजरनेम पाफट युजरनेम दिया यहां पर मैं देदेता हूं input टाइ significa इसको में विट्ट इंड़ देता हूं फिरसे विंडो विट देता हूं गाइस इसको मैं 400 पिक्षल फौफट ठेके हैं फ्टेक है इसको मैं यह इस तरह के से दिखने वाला है 100% में जो कि मेरा यूजरनेम यहां पर गाइस मैं आपको बता देता हूँ इसका हाइट में 200 पिक्सल कर देता हूँ ठाकि मैं इसको जूम करणी यह उसकर देड़ा हूँ और यह जो ती हैनला टी स्टार्टिंग का ती देख्या और इसके बीच में बिल्कुल अपनी जब कि यहां पर देखे जितना घयाप है लेकिन यहाँ पर starting point पर बिल्कुल gap नहीं है so मैंने आपको क्या बोला ठीक है एक बार मैं आपको inspect करके भी दिखा जाता हूँ यह देखे गए यह दिखाईते रहे इसको बोलते box model हा तो basically यह देखे यह मेरा content है यह padding अभी तेक padding में यह उसका border यह उसकी margin तो यह जो मेरा content है उसके और यह जो border है अभी मैंने आपको border दिखाता है उसके बीच के space को हम बोलते है padding अब border के बार का जो space होता है न outer space उसको हम बोलते है margin ठीक इसको मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ और राइट नीचे चला गया perfect इसना ठीक है इतना रख देता है अब आपको यह ध्यान देना कि मुझे यह input field के अंदर space चाहिए ताकि थापा जो लिखा उस थोड़ा यहां से यह जो ए स्टार्ट होना वहां से मुझे थापा आप देख सकते हैं जो भी मैं लिख रहा हूँ वो नहीं और उसका रीजन पता है क्या है उसका रीजन यह कि मुझे box model को padding नहीं देना है मुझे padding देना है तो किसको मुझे input box को देना है समझ रहो तो मैंने लिखा थे बस हमें क्या करना है access wrong किया था हमने तो मैं क्या करता हूँ यह जो input field है इसको मैं copy करता हूँ यहां पे नीचे आता हूँ ठीक है इसको मैं as it is लिखूंगा क्योंकि एक element है यहां पर बस मैं simply क्या लिख दूँगा गाई इसको मैंने रिफ्रेस्ट किया याद रखो मुझे input को करना था तो इसको अगर मैं रिफ्रेस्ट करूँगा ठीक है अब मैं जैसे लिखूंगा भूंगा इससे देखा आपने टी के बीच में पहले स्पेस था नहीं था अब भी मुझे पैडिंग मिल गया तो बेसिकली आप देखिए यहां पर मैं पैडिंग पर नीचे से भी पैडिंग चाहिए ना अब वाट क्या लिखूंगा गैस में पैडिंग आम में लिख देता हूं टॉप उपर से उपर से मुझे 20 पिक्सल ते कि अब इस्टे के से बॉटम लिख सकती हो देखे गए यह देखा क्या हुआ मुझे पैडिंग मिला लेप्ट साइट से पैडिंग मिला उपर से तो यह पैडिंग आप जैसे जैसे इंक्रीज करोगा आपकी इंपूर्ट का साइज भी बढ़ते जाता है तो आप ने देखा किस से एक से आप पैडिंग बॉर्टम एंड पैडिंग राइड भी उसकर सकते हो ठीक है तो एक बार मैं यह पैडिंग इसको हटा देता हूं और हाँ इसका short property में बता देता हूँ अब simply अगर padding भी लिखोगे ना इसे देखी simply padding आपको लिखना है 5 pixels it means padding live और हाँ याद राको padding का पाता है कैसे walk होता है padding होता है सबसे पहले top को then right then bottom then left ऐसे matter नहीं गाता सबसे पहले लेकिन यह sequence है अगर आपको चार value देना है मैं पहले तो simple लिखके दिखाता हूँ 5 pixels इसको refresh कर दूँगा तो देखिए right के लिए यह जो मेरा वैल्यू है यह है मेरा bottom के लिए और यह है मेरा left के लिए तो यही से margin के लिए भी यूज होता है तो इसको मैं हटा जेता हूँ comment कर जेता हूँ ठीक है हमने padding समझा हमने border देख चुक है content तो यही है जो मैं थापा लिखा हूँ अब देखेगा इस क्या करना है इसको मैं अटा जेता हूँ यह जो box दिखाए देर आपको input field उपर से चिपक क्या रहा है मुझे उपर से space चाहिए मुझे अंदर space नहीं चाहिए मुझे यह जो input field है और यह जो border है मेरा actual device उसके बीच में space चाहिए टॉप से तो मैंने क्या बोला कि आपको margin यूज करना टॉप बॉटम लेप्ट राइट मार्जिन में लिख जाता हूँ 50 पिक्सल पॉफेट टेकर इसकी में जैसे refresh करूंगा बूम गाई से देखा मुझे उपर से मिल चुका है और वह से तर्के से सब्सक्राइब तो margin left भी लिख सकते हो margin left लिख दो आप 20 पिक्सल का अंडो ले करके refresh करो यह देखा अपने देखा यूजर ने मुदर ही है लेकिन इसकी भी से दिफ्रेंस बढ़ी है तो यह होता है पैडिंग यह होता है margin and believe me guys मैंने पैडिंग और margin के पर एक दाम डीटेल वीडियो बना है उसका link में आपको नीचे उपर I mean उपर description में दे दूंगा तो top bottom I mean right bottom और यह जो left side है इस चारो को लग जाएगा इसको मैं refresh करूंगा यह देखेए guys top से 20 इधर से 20 नीचे से 20 इधर से 10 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 तो यह होता है padding यह होता है margin ठीक है तो इसको ही हम बोलते box model यह मेरा content यह पूरा आता है scroll bars और अट गया स्नाव विल सी scroll bars तो basically scroll bar मैं इसलिए लिखा इसको एक्चल में न css में बोलते overflow क्या बोलते overflow है लेकिन मैंने scroll बाल लिखा क्योंकि इसका main काम scroll के लिए उस होता है तो देखेए इसकी त्यन प्रॉपर्टी है scroll bar property कुछ भी नहीं होता है इसको बोलते ओवरफ्लो तो ओवरफ्लो की चार प्रॉपर्टी है एक और ओवरफ्लो एक प्रॉपर्टी जिसके अंदर चार वैल्यू है एक है विजिवल एक है हिडन दूसरा है scroll और लास्वान इस और आप चाहिए तो इसको रीड कर सकते मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं है ठीक है दो देखेकिए यह मैरा पी को मैं यहां पर टृट दिखाता हूं सबसे पहले तो है इसको में हाइड्ड देता हूं लेड सिछा का पो निये तो और अपको बाता हुक्त सिंगल लाइन में यूज करना है आप क्या से करोगे आपको लिखना है बॉर्डर का इस्टाइल एंड बॉर्डर का कलर पाउफेक्ट इसको मैं यहां पर जाता हूँ गाइस करता है कि जमन की स्पेस खं़े लेकिन आपके पास समान बहुत जबा तो आप क्या करोगे तो यहांपे वेबसाइट के कायस में वह बोलता है कि एक क्यूपर एक करके आप अपने एरिया में रख दोगे तो स्पीछS पल्डूर और अब तो सबसे पहला काम पता क्या हो सकते है आप चाहए तो इतना दिखा सकते हैं तु के लए देखी का करना करना है। आपको लिख देना है hidden इतने भी ओवर्फ्लो हो रहा है पानी का बोतल जब आप भड़ते हो एक बार पानी फूल हो गया तो भार क्या होता है ओवर्फ्लो होता ना पानी का तो उसी तरी के से इसको अगर मैं रिफ्रेस करूंगा बूम गाइस देख आपने क्या वा जो भी थ है hidden अगर आप auto लिख दो गया तो देखूंगा और तो में देखिए बाई डिफॉल्ट वो इस तरह के से स्क्रोल बना देगा और तो मतलब कुछ ऐसा करेगा कि जिससे लोगों को पढ़ने में मिल जाए आपका जमिन का काम भी एकदम प्रॉपर हो जाए तो यहां पर वही है जैसे करें तो आपको ध्यान देना है झाल और इसकूल में डिफ्रेंस करें यह जो रेट करना साथ इसको हम शिंप्ली वर्टिकल यह जो स्कूल बाद से से हम रीट कर पारे ते लिकिन अगर अब स्म्प्ली क्रोल लिखोगे तो आपको नीचे बीक और जूम कर देता है आपको पता नहीं दीख रहा है कि मुझे बहुत ध्यान से देखना पूर्ट आपको लाइट ग्रे कलर दिख रहा होगा देखिए यह मेरा रेट कलर का बॉर्डर है यहां पर देखे यह स्क्रोल है और नीचे होरिजोंटल इसको राच चुका है आपको यहां पर पता चल एक्स मदलब होरिजोंटल ठीक है तो बेसिकली आपको मेन इतना यहां देखना है हीडन ऑटो एंड इसकूर्ट तो देखे गैस अब हम देखते कि आप दूसरा क्या है स्कूर्ट था यह ओवर्फ्लो नाव वी है पोजिशन इन स्कूल के लाइन पे खड़े हो और मॉर्नि दंबा बीच में आगया या ऐसा कुई है इसा हाइट में उपनीच वाल आ तो क्या करते है वापस जो में क्लास का जो लीडर होता है या जो मॉनिटर होता है वह वापस एक बाद चेक करता है कि सब एकड़म प्रॉपर लाइन में खड़े है यह सब का पोजिशन सही है या तो यहां पर वही position है धाइश यहां पर आप समझ लो कि आपका ही जो घर है अब ही मैं यह दिखा तो संबोच ही आपका एक घर है यर आपके पाथ चार बंदे है ठीक है आपको चय चीर का झाएखे सो बंदे को आपको इस पोजीशन पेख़ा हो तुझे इस पोजिशन पे तुझे इस और तुझे इस वाले पे तो यह जो होता नहीं होता है पोजिशन आ तो इसको हम कैसे कर सकते उसको देखे गाइस पोजिशन में बहुत होते है चार वैल्यू होती लेकिन सबसे ज्यादा मैटर करता है आपका एबसल्यूट एन रिलेट सब ताव मुझे इसको यहां पर दाऊना फक्रों तोलके हुए जांए कुछ लिगगा अपने अपने जमीन हमानुगा इसका प्रापर पसमझ जाएगा इसको में पहले प्लस लागाना पड़ेगा यहां को मैं स्की चारो को पर्पर्टी देना थे ह Madame पूराग प्रादल अगर बद्राए तो लिखे तो दोग पाई टुर आप अगर ब्सको निक्सम यां के प्ति जWhere the Lies ओक प्रूर दोले का टृकर ऑघ या फर है आप Cowell न स्थायग इंतेलुन विल्थे खूर से आपको पर लिख तो घंडर में अन्हया चाइब त'll दोन देखां इसको सेंटर में कैसे गृ sucky मैं महां जींच अब इतना क्रता हुआँ जेता हुट्ब शुम्ध जाएग इसको पोजिचन देता हुआइस में सबसे पहले इतको रिलेटिव और ये थे किसे सीव कुक्छ जाएगा टेक है यह जूए थे आपना फाधर बना लिया है घर बना लिया है अब फाधर के चार बच्चों को भी हम स्टील देती है ठीक है फो कैसे कर नहीं के चाइल्ड वान सबसे पहले चाइल्ड वान क्म से घुठत कुमें कंटोंगा लेट सेहल है घ९ह इसमें मेरा फर्स्ट्वी क्यार चाईल तो सिनफे टिन कि वहाले को भी मैं क्या कर डेते हो गैस एक दो इसको में चार्ट काि आ खेल तो और देते हैं झेद ale इसको में धिक्ता झाल कॉलसक्ग को फिक में है ओरफ चे में निदुरेट और देखो अब मैंने जैसे लिखा है मुझे थापा और जुम कर देता हूं ठीक है देखो थापा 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 लेकिन कलर अलग अलग है ठीक है अब देखो हमने इसमें पोजिशन कुछ यूज नहीं किया है और यादर को डीब जब भी आप उसके बाइडिफॉल्ट वह एक की नीचे एक ही आता है साइड में नहीं आता है वर्टिकली एक की नीचे का था ठीक है तो देखे गाइस मुझे क्या चाहिए कि पोजिशन यूज करना है और मैं चाहता हूं कि थापा इस यह जो फस्ट वाला अपनी जगे पी रहे यह सेकिंड वाला थापा इस कोने पर चला जाए यह जो लास्ट वाला वो यहां पर आए तो आप क्या करोगे ऐसा कि यह प्रॉपरली चारो तरफ चले जाए समझ रहे तो क्या करोगा पैसा तो उसके लिए देखे गाइस क्या करना हम पोजिशन यूज करेंगे और पोजिशन होता है रिलेटिव एन एफसलीट रिल क्या होता है अगर आप किसी को भी रिलेटिव लिखते दोगे ना पोजिशन इट मिन्स कि जहां पर वो खड़ा है जिस पोजिशन पर वो है उसी को अपना पोजिशन मान लेता है ठीक है नॉर्मल पोजिशन को अपना पोजिशन मान लेता है लेकिन जब अगर आप पोजि कि ये जो मेरे चारो के चारो डीब है वो किसके अंडर है इस वाले डीब के अंदर है तो वो उसका पहला पैरेंट होगी है तो अब ये जो चारो के चारो डीब है न वो इसको अपना रिलेटिव मानेंगे इसको अपना एक्चुल घर मानेंगे यार उसकी हिसाब से अब वो जगे जगे पर चले जाएंगे तो आप इसको चाहिए कितना भी कुछ भी करो वो इनके अंदर ही रहने वाला है है समझे अब इतना समझळें कि आपने एक जमिन कहीदा जो मेंने आपको दिखाए उसके अंदर आप क्या कर सकते की कोई आपके आपके ऐसे समानी जिसको आपको सजाना है तो ज़ेशी भी वट कर ज़चीजें आप एक और समझ लेजी कि मैंने जिससे बता ये पुरा उसका parent है ये उसके child है तो parent के पास से अधिकार है था अपने child को समझाने के लिए कि क्या से ये क्या wrong है तो जैसे ये चारो के चारो बच्चे अगर जगडा कर रहे तो parent बोलेगा तू एक कोने में जा तू एक कोने में दर्मान लेता है ठीक है तो देखिए अब आपको और clear हो जाएगा तो जब इसको हम position करेंगा न एपसलूट वो perfectly इस जगे पर आएगा बाहर पर नहीं आएगा वो जो ठड़ वाला है इस जगे पर आएगा इधर नीचे वाले पर नहीं आएगा ये लास्ट वाला इहां प क्या करना है मैं आपको बता है आपको position relative absolute तब यूश करना है जब आपके पास एक जमीन है I mean आप समझ लोगे आपने घर खरीद लिया ये आपका एक कमरे आपके पास बहुत सारे photo frame है तो आप simply कमरे को position दे दिजिए relative photo frame को दे दिजिए position absolute फिर आप उसको कहीं पर भी करना है रिलेटिव ठीक क्योंकि मुझे इसके अंदर इन चारो को फैकना है ये बच्चु को एक जगे पर रखना है देखिए मैंने position relative दिया कुछ असनी पड़ा क्यों क्योंकि रिलेटिव मतलब जहां पे हो है उसी कोई अपना मान लेता है जगह तो उसका अपने ये तो अब जीदे था ओडरी इसको फ्रॉब्लम है लेकिन अब हम इन चारो के चारो का अगर पोजिशन देंगे न तो देखो क्या होता है तो मैंने देखाता हूं वापस पूजिसन अप्सल्यूट इसको मैं कर लेता हूं कॉपी तो जैसी मैंने कॉपी किया इसको भी फॉपी कर देखो क्या रता है दोनों के दोनों एक जाओ चुके तो और आ तुकते अब यहां पर दिखाता हूं वापस पोजीशन अफ्सल्यूट इस वाले को करेता हूं maps जिछन अप्सल्यूट ईसको रहा ही कि जब हम फोजिशन एप्सल्यूट लिखते है ना इत मिन्स अब वोप पर ये मेरा कौन हैirt ये कौन है चैड्ड yap alone पर पर पैरंट की कंट्रोल में आचुका है ऐसी आधि पादर ने एक स्रेट लाइन पre खड़े हो जाओ इस चारों की चारों एक ही में पर खड़े और इन सब सो हाइड की है है और सबकी हैट छे फूट है तो जो सबसे आगे आपको सिर्फ एक ही दिखाई देगा और एकदम जाड़ा रहा तो क्योंकि बागे सारे छे फूट के और से में तो यहीं पर वही हो रखी एक्ट्वर में चारो की चारो एक ही जेगे पर यह एक में आपने क्या बोला कि अब आप मुझे पोजेशन चेंज करना है ठीक है आप पैरेंट हो अब आपके अधिकार में सब कुछ है कि आप इस चाहिड को कहीं पर भी रख सकते हो और यहाद आपको जैसे आप पोजेशन इस करोगे एक्स्ट्रा चार जो प्रॉपर्टी है वो हम अब इंक्लूड हो चुक सब्सक्राइब को ठीक है पहला तो मुझे सिर्फ लेट साइज में चीना तो देखें मैं सिंप्ली लेट लिखूंगा ठीक है इस तरह किसे एलिए लेट और जीरो और इस अब वो अपने जीरो पोजेशन पर ही आपको दिखाई नहीं देगा लेकिन सेकंड वाला मुझे कि अब जैसे रिफ्रेश करूंगा जाद देखोगा आप लोग बूम गाइस देखा आपने क्यूंकि अब तो यह बच्चा है और उसका पैलेंट है तो इसने आपको घर यह माना अधर आगर जिरो लिखता तो यहां पर चाला जाना चाहिए लेकिन नहीं वह इस डीप के बॉर्टम जीरो ठीक है मैंने लिख दिया बॉर्टम जीरो आप देख सकते हो इसको मैं अगर रिफ्रेस करूंगा तो नीचे आगया लेकिन मुझे वह इस जेगे पर चीए तो आपने देखा अगर मुझे इस साइट चीए तो मुझे क्या लिखना पड़ता है राइट जि बॉर्टम लिख देना है जीरो पॉपेक्ट जैसे लिखो कि बूम गाइस देखा कितना सिम्पल था यह होता है पोजिशन रुलेटिव एंड एपस अब मैं आपको एक और जादू दिखाता हूं इन सब को ना मैं वापस बैक टू नॉर्मल कर देता हूं बैक टू नॉर्म इसको पॉट करके रिट कीजिए मैं आपको दिखाता हूं एक चीज याद रखना है कि इंडेक्स समय सा जब भी आप किसी भी एलिमेंट को पोजिशन देते होना तब उसके साथ यह यूज होता है तो हमने पोजिशन दे चुका है अब मैं आपको इसको यूज करके दिखा तुम देखिए गए से यहां पर जाता हूं इसको एक बार में रिफ्रेस्स कर देता हूं ठीक है सब एक के साथ एक है लेकिन इतना याद रखना है कि जब भी आपका जो लास्ट वाला डीब होता है ना वह सबसे टॉप पर दिखाई देता है ठीक है यहां पर वही होड़ा चारे वेबसाइट देखोंगे यहां पर एक डीब उसके नीचे एक डीब लेकिन उन दोनों के डीब में एक इमेज घुम रहा होता है तो बैसिकली क्या होता है कि वह इमेज को सबसे ज्यादा इन्होंने जेड इंडेक्स दे दिया और मार्जिन और उसको इस तरह के से मार दिखना ठीक है एमिन शेकन वाला दिखाना है तो मैं सिंप्लिस का जैड इंडेक्स देदूंगा वान अभी तो फिलार किसी को मैंने जैड इंडेक्स दिया नहीं तो इसको देदा मैं वान रिफ्रेस्स करके वह कर दूगा वों गैस दिखापने यल्लो तो यल्लो अब जिससे आप क्या कर सकते हो अगर सौ लोग एक लाइन पर खड़े अगर आपको चीए मुझे जो दस्वे नंबर पर खड़ा वो दिखाई दे लेकिन आप स्ट्रेट खड़े हो आप आँखे बंद कीजिए आप सुची आप क्लास के मॉनिटर हो सबसे आगे खड़े हो और स अगर आप चाहते हो कि आपको जो दस्वे नंबर पर खड़ा वो सबसे पहले दिखाई दे लेकिन अपने दस्वे वाले का सबसे आगे आपको वही दिखाई देगा हाला कि वह अपने पोजिशन पर ही है समझे तो यह होता है जैर इंडेक्स के बाद क्या है और आइड इसके अंदर में दो लिख लूँगा ठीक है और इसमें एक और डिब लूँगा तीकि मैं आपको मेनू भी बना के दिखा दे रहाओ इसे एक वीडियो में यह मेरा में डिब यहां इसको मैं क्लास दे दता हूँ फ्र companion कि मतद से यह मेरा हेडर दे दिया सेकंड वाले को मैं क्लाश दे देता हूँ इस तरगी से लोगों का यह जो मैरा थॉर्ड वाला है इसकी में डजिता हूँ इसको मैं मैं नाम से ठीक है इसको गाइस सबसे पहले एडर पर जाता हूं मैं एडर को स्टैल करता हूं ठीक है सो हेडर मेरा क्लास था मैं विड्ट देता हूं गाइस 100% क्योंकि मैंनु का हाइट 100% होता है इसका मैं हाइट देता हूं 80 pixels ठीक है इसके से 80 pixels पाफेक्ट इसको मैं background कलर देता हूं इसको मैंने कर दिया ठीक है इसको अगर मैं refresh करूंगा तो यह मेरा menu का टॉप लेयर बन चुक है ठीक है अब देखिए यह लोगों को मैं इसको अगर मैं refresh करूंगा तो आपको कुछ यह इसके से दिखाई देगा ठीक है और हाँ एक और चीज़ मैंने यहां पर कुछ लिखा नहीं तो यहां पर मैं लिख जाता हूं थापा टेक्निकल इसको रिफ्रेस किया यह देखिए थापा टेक्निकल मुझे दिखाई दे र है अगर आप चाहिए कि मुझे एक मतलब अब यह होडी जोंटर में चीज़ी तो मैंने आपको दिखाया ते स्टार्टिंग में टेक्स एलाइन करके आपको लिख देना है सेंटर तो यह सेंटर में भी आगया ठीक है आपका लोगों बन गया ठीक है लेकिन पाता प्रॉब को मैं देखा क्या होता है home basicallyходraph ओने की none चीर घाती है वो तो मुझे यहां पर चाहिए न उसको के से करना देखिए वो एक्ष्ट yay करता हूं का या झाल याद को ठीक इस्कोए मैंने किया कॉपी ना पे का यहां पर काया इसको मैंने पेस्ट सब्सक्राइब हो जुकुराम सेवेंटी इस स्वाले को गैस में कर देता हूँ कौन से रहेगा रेट से रहेगा पॉफेक्ट तेक इसको अगर मैं रिप्रेस्ट करूंगा देख आपने क्या वागाई मुझे एक्चल में वो यहां पे चाहिए था रहे लेकिन वो नीचे आगे तो आप ऐसा में क्या यूज करूं कौन सा से इस की प्रॉपर्टी उस करूं कि मेरा यह जो डीव है समझ रहो आप वह मुझे एक के बाद जो में एक मिले तो उसी के लिए हम फ्लोट यूज करते हैं तो बिसिकलिए फ्लोट आपको तब उसका ना जब आप एक आपका एक डीव है उसके अंदे मुल्ट अनट्डərी में फ्लोट है आपको दोल कर के लिखाता हूं लेकिन फिलाल इसको मैं कमें कर देता हू तहोत उसको मैं क्लिर दिखाता हूं तो मैं क्लियरा कर देता हूं तो वितन वे देना और को एक ययुवरे 230 is इसको मैं कामेंट कर देता हूँ आपको ताकि एक्चार में पाता चाहिए तो देखेगा है इस क्या हुआ मैंने सिर्फ यह जो मेरा पहला वाला डिप उसको मैंने फ्लोट लेप्ट किया इट मिन्स अब पॉपरली लेप्ट साइट से उसने 30% अपना हिस्सा ले लिया लेकिन से फ्लोट यूज किया तो दुसरा वाला सोच रहा कुस्तो जोल हो रहा है कि जिसके कारण अब यह लेट से चिपक गिया और यह सिर्फ 30% विट ले रहा है तो यह सोचता है कि सेकेंड वाला नहीं भई मुए भी स्टार्टिंग से ही लूंगा अपना जगा तो यह भी अप जात तक मैरा पहला वाला जुणो। व्हस्टा मोरे त த कि असी के लिए फ्लोट यूज हूँ है बदके मीरा यह यह मेरा लोगो जे मे अ कितना सिंपल है तो मैं आपको यहां मैनू करके भी दिखा देता है उससे पहले फ्लोट के बाद क्या है हमारा CSS इस डिस्पले बहुत इंपॉर्टेंट है यह आपका दिखाता कि आपको आपका जो मेन आपका जो इस्ट्रक्टर है आपका इसको मैं अनकमेंट कर देता हूं अब इसको अगर मैं एक और बार रिफ्रेस करूंगा तो देखे कैसे दिखने वाला है अब मुझे क्या चिक तो इसको मैं यूएल को कॉपी करता हूं यहां पर जाता हूं ठीक है तो मैंने यूएल को सेलेक्ट किया सबसे पहले मैं आपको बाता था अगर आपको आपको इस्टाइल लिखो गए ठीक है आपको क्या लिखना है आपको एक के बाजू में एक दिखाना है आपको क्या लिखना डिस्प्ले इन लाइन इन लाइन भी होता है ब्लॉग भी होता है डिस्प्ले इन लाइन ब्लॉग भी होता है रिक हीडन भी होता है तो मैंने इन लाइन जैसे लिखूंगा ना वोंगा इसे दिखा यह देखिए सोरी गास सॉरी सॉरी वह एक्चल में यूएल में काम करेंगा क्योंकि वह एक list है हमें एक बाद जो में एक दिखाना किसको list को यूएल तो अल्रेडी एक हो चुक है ना सो मैं list को select करूंगा और याद रखू लाइक को मैंने select क्या अगता्व यह तीनों के तीनों को एल राइक वत लगो हो जाएगा तीक है तो मैं सिंपोली क्या लिखूंगा सीधर पर तो देखें गिखिए व मिभयंगे। किया लिखें यहां पर में इस इंप्ली लिखूंगा डिस्प्ले मतलब आपको क्या हो गया कि एक लाइन में घहाण निकरना है आपको एक ब्रॉट दिया किや पीश ब्रॉट पर खड़े हो जाओ अप उस ब्रॉट पर खड़े हो जाओ तो उससे गाओगा आपको थोड़ा इस पेस मिलेगा यह देखा क्या हो आप तो एक्च्व सब्सक्तराब का ओपोति प्रोडली जरो वह सब लिए तर코 चैसे में रिप्रेस्ट संक ब्लाक ओट को भी दो तरक रोग गेंगे & पूरा की सब्सक्राइब मैंने कया लिखाता है इनलाइन इस से मैंने जब इनलाइन लिखा तो जितना उसका इस पेस ये इन लाइन लिखने पर बॉडम लिखने के पूरा का पूरा Kunal तो यह से मतलब आपको भॉलाइन प्रीटा साइस भी मिले ग़ारा अपका सिल लाया है चुकर तो यह होता है inline block और राइट अभी मैंने आपको बता है था margin and padding तो गैस मुझे क्या चाहिए कि left top से तो मुझे मिल चुका है top से मुझे मिल चुका top and bottom से make them perfectly center में हूँ सबसे पहले तो मुझे right side को जाना है ठीक है so मैं UL को क्या कर दोंगा गाई टेक्ट एलाइन और राइट साइड ठीक है आप यह भी कर सकते हो नहीं तो आप इस तरीके से लिख सकते हो direction right to left ठीक है आप यह दोन में से कोई भी यूज कर सकते हो तो पहले में right to left देखती क्या होता है पापर इस तरीके से ठीक है नहीं तो आप बेस्ट रहेगा text एलाइन राइट बहुत बैस्ट रहता है तो आपको क्या करना है margin उस करना है ठीक है आप margin उस कीज़े नहीं तो बैस्ट रहेगा कि आप पैडिंग उस कीज़े तो यह जो border दिखाए जाए ब्लैक बॉर्डर उसके अंदर की space आपको मिल जाएगी तो आप क्या कीज़े यह दिखाए दे रहा है यह जो H और E यह क्या पैडिंग लेफ्ट पैडिंग राइट आपको पैडिंग लेफ्ट एंड राइट करना तो इसका short property मेंने आपको बता है था जहां पे पहला होता है है टॉप एंड बॉटम जीरो दूसरा होता है लेफ्ट एंड राइट मुझे चाहिए 10 पिक्सल का ठेक है यह जो जीरो ने बिसिकली टॉप और बॉटम के लिए 10 पिक्सल इस पाप बोथ लेफ्ट एंड राइट इसको मैं जैसे रिफ्रेस करूंगा आपका दयान इहां प अब प्रोड व्लॉट के साथ आप इससे जो मैंने बनाया अब इसको हलका साइस ट्रेल ऑकर रेट कर सकते हो एंड लाश्ट गाइस आप हम देखते कि हमारा लाश्ट क्या है कर्सर आपको अभी तक यहां पर आके आपको यकीन आ चुका होगा कि मैं आपको इस टार्टेक में बोला था कि आपको मेरे इस वीडियो में इतना कुछ सखने मिल गाना जितना आपको बागी के पूरे वीडियो सीरीस में स्थी नहीं मिलता तो देखें करसर क्या होता है कर्सर प्परिती today मैं आपको सिंपल बता हूं तो गैसी आप देख रहे हूं यह जो मेरा कर्सर दिख रहा है भी यह देखिए ऐसे मैं गुमा रहा हूं तो उसको ही कर्सर होते है जो कि फिलाल एक पॉइंटर है तो हम डिफ्रेंट टाइप्स अप कर्सर को दिखा सकते तो वो कैसे देखे गाई यह पर देख सकते हो कि इसको मैं जुम रहा हूं यहां पर देखिए इस पेस दिखाई रहे तो बिसिकलियो वह स्पेस को हटाने के मैं यहां पर अगर रिफ्रेस्ट करूंगा पॉफेक्ट देखे अब देख सकते एक्दम पॉफेक्ट पर आ चुका क्योंकि आप वो बॉर्डर नहीं है ठीक है तो कर्सर के लिए गाश मैंने और डिकोड लिखा है यहां पर ठीक है इसको मैं अनकमेंट कर जाता हूं पॉफे क्रॉफ हैर यह डिपॉल्ट आप इसको लिजे को स्वल्ट पॉइंट यह मूव वाला कॉंट्र इभी साइज कर्षर यह उन्ध डित ऐबलो एट डबलो टेक्स्ट वेड अपने बहुत बात देखा होगा यह टेक्सट वाला भीडवाला बहुत बार देखा ओगर बिलीभ म इसलिए मैंने लिखानी में directly यहां पर मैंने paste किया अब मैं जैसे refresh कर दूँगा यह देखे लिखे आपको पाता किस पर धांध नहीं देखी जैसे में और तो पर गया इसका तरह देखे गए आप देख से इसका कर्सर कैसे चेंज रहा है देखा अभी भार क्या ये पॉइंटर लेकिन जैसे गया और टो देखे ये आई हो गया रहा है क्रोस है दिखे गए प्लस सिंबल हो गया अब जैसे डिफॉल्ट पर जातो बाइड आप पॉइंटर ये देखे पॉइंटर मदब उगली पॉइंट कर न ये मुब देखा आपनी ये मुब के लिए आचुका है यी री साइस के लिए देखे गईज धिकत ये लिए तो आप इसको बैतर याद रख सकती है और यह है वहीं भी वेस्ट यह हो गया टेक्स टेक्स मन्दब कुछ लिखना तो आई अपने नोटिस कहा था हमें एक उच जगे पर आई मिला था तो आई मिलता है टेक्स पर भी वेट यह देखो गया एक्चल में देख आपने जब भी पेज लोड होता तो कैसे वेट का सिंबॉल आता आप देखें यहां पर वेट ठीक है यह देखें यहां पर आई यह वेट और यह हल्प हल्प देखें कोई मार्क आई तो आप अगर यह दो आपको आपको निचे डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा नाओ इस टाइम जहां पर आपको दिखांगा सिर्फ बीस मिने आप एक वेबसाइट कैसे बना सकते हो एंड यह आपको बहुत मजाने वाला है ठीक है ताप देख सकते हो आपको बहुत अब्स स्टॉपवच लागा के रखा है एंड बिलिब में गाईस हम इसको पूरा यह बैक्ग्राउंड से लेके हमारा यह लोगो बनाने तक पूरा सिर्फ एक वीडियो में हम देखेंगे वो भी सिर्फ 20 मिनिट के अंदर एंड आई रियली होप कि मैं बेस्ट दे सकूँ अपना सिर्फ बनाना ही नहीं मेरा में मकसद रहेगा आप लोग को समझाना भी कि कैसे यह काम चल रहा है ठीक है आप में से बहुत लोग सोच रहोंगे यह डिजाइन कैसे आया यह 3D इमेजेस कैसे आ रहा है यहाँ पर यह जो बबल टाइप दिख रहा है लोगों कैसे बन रहा है And believe me guys मैं आपको यह सिर्फ 20 मिनिट में बना के दिखाता हूँ आपको समझाऊंगा भी और यह जो menu है यह नाम के menu नहीं अगर मैं contact पर क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे guys है मेरे website थापा-technical.com पर भी यह login हो जाता है ठीक है I mean visit करता है All right तो सबसे important बात यह कि इसका source code आपको कैसे मिलगा Don't worry guys इसका source code में अपने website थापा-technical.com पर आपको provide करा दूँगा And उसका जो link होगा नीचे comment section and description section पर आपको में provide करा दूँगा And one more thing guys that is अगर आपको यह video थोड़ा सा भी useful थोड़ा सा भी helpful लगा न Then please मेरे चैनल थापा-technical को subscribe करना बिल्कुल मत भूलेगा क्योंकि मैं ऐसे daily awesome videos डालता रहता हूँ And guys आपके जितने दोस्तों उन सब को भी जरूर share कर दीजे ताकि उनकी help हो जाए And one last thing guys आपको video कैसा लगा नीचे comment करके जरूर बाताना ठीक है And यह भी comment करना कि next time आपको किस की उपर देखना है website जैसे कि अभी मैं फिलाल doctors की उपर मैं बना रहा हूँ So next time teacher, students, engineers या spa की उपर या मालब किसी की उपर भी अगर आपको देखना हो तो नीचे comment कीजे उनमेंसे कोई भी make random select करके next video मैं उसकी उपर बनाऊंगा All right guys, तो बाते बहुत हो गई है, जैसे कि मैंने आपको कहा कि हम इसको बनाने वाले सिफ 20 minutes के अंदर So I hope guys, आप लोग ready हो चुके हो, ready तो ऐसे मुझे होना है लेकिन आप भी ready हो जाए, so देखें guys, मैं क्या करता हूँ मैं इसको करता हूँ start, so 3, 2, 1 and boom guys, तो all right, अभी start हो चुका है guys, इसको मैं stop नहीं करने वाला हूँ ठेके मेरे पास total 20 minutes है, तो आपको मैं दिखा देता हूँ मैरा जो folder structure है guys, मैंने already एक folder बना रखा है आप अगर देखोगे तो मैंने क्या लिखा 20 minute website, this is it, उसके अंदर एक image नाम का folder है, जिसके अंदर ये एक 3D image है, बस बाकी कुछ निये, logo and जितना भी background वो मैं सब खुच से बकनने वाला हूँ All right guys, इतना हो गया, ठीक है, तो मैंने क्या कि हमेशा की तरह sublime text editor open किया है, and मैं बस उसी folder के अंदर हूँ और कुछ निये, तो देखे गए, सबसे पहले आपका, क्या होना चाहिए, index.html, ठेक इस तरके से आपको लिखना index.html perfect, and then यहाँ पे आपको एक folder चाहिए, जो की है HTML में इस तरके से लिख दिया, ठीक है guys, तो देखे हमें क्या चाहिए, सबसे पहले guys, पहले तो logo बनाना पड़ेगा हमें, ठीक है, तो हम देखते कि, all right, एक minute हो गया है, ठीक है guys, यह जो logo दिखाई देरा, logo में कैसे बना तो वो आप देखिए, आपको मजा आ जाएगा, ठ पूरी कोशिस करूंगा, and guys, sorry, आगर मैं थोड़ा fast बोल रहा हूं तो, ठीक है, क्योंकि 20 minute के अंदर इसको complete करना है, तो मैं simply यहाँ पर इस तरके से logo लिख देता हूं, perfect, यहाँ पर logo आच चुका है, I think मैंने साथ logo पे click नहीं किया, I think साथ मैंने logo पे click नहीं किया है, तो all right, इसको मैं card देता हूं, मैं यहाँ पर logo पे आच चुका हूं, ठीक है, यहाँ पर logo लिखा, already logo दिखाई दे रहा है, all right guys, तो इसी का ही मैंने use किया है, इसको मैं center पे लख देता हूं, और यह जो भी लिखा है, ठीक है, इसको मैंने यहाँ पर क्या नाम दिया है, थापा, mad जो भी लिखा है, इसको guys मैं ठीक है, ठापा, mad, care, all right, so guys इसका जो space है, उसको let's say कितना दूर 28, नहीं बहुत छोटा दिखाई दे रहा है, 42, I think 42 सही है, all right, इस तरीके से guys मैं यहाँ पर रख देता हूं, इसको मैं ठीक center पर रखता हूं, और इसको ऐसे कर देता हूं, ठीक I will try my best, और यह actually mad care बिल्कुल भी नहीं देख रहा है, मैंको सज में नहीं रहा है, all right, now this looks perfect and एक second spelling में कुछ तो wrong है, mad care, all right, now अब यह awesome देख रहा है, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे कर देता हूं, ठीक है guys, अब यह बहुत मस देख रहा है, थोड़ा सा नीचे, all right, ठीक है, यह अच्छा दिखाई दे रहा है, इसको ctrl s save, मैं करता हूं download, इस तरीके से मैंने इसको किया download, ठीक है, अब यह download हो रहा है, all right guys, तो इधर से यह download हो गया, तो आप देख सकते हो, so in folder, जल्दी से copy कर लेता हूं, for fact, मैं क्या करता हूं guys, इस desktop पे जाता हूं, और यहां पे इस ठीक है, actually guys, मेरे पास Photoshop था, लेकिन क्या बता हूं मैं आपको, उड़ गया है मेरो, तो सब मैं online के बारो से मुझे खरना पड़ रहा है, तो desktop पे आता हूं, ठीक है, इस तरीके से select क्या, for fact, ठीक है, सही दिख रहा है, कोई problem नी, guys, एक चीज़ हमें इसमें करना पड़ेगा वो यह, मैं गलती कर रहा हूं, यह गलती कि मैं directly इसको ऐसे use नहीं कर सकता, so मैं वापस इस पे जाता हूं, desktop पे, right click करता हूं, इसको मैं edit पे click कर देता हूं, ठीक है, so, ठीक है, यह मेरा paint आ गया, मैं पहले इसको select कर लेता हूं, इस तरीके से, I think now this looks perfect, crop, control as perfect, ठीक है, इस लोग awesome देखो, transparent हुआ, बहुत तरीके guys करने के 1000 हो तरीके, ठीक है, लेकिन मैं को सबसे easy लगा यह, so, so in folder पे जाता हूं, जल्दी से copy perfect हो गया, copy हो गया, आपने main, I think images के अंदर इस तरीके से paste किया, यहां पे इसको मैं लिख देता हूं, logo, ठीक है, logo.png मेरा काम हो visit, चाय मिनिट हो गया, ठीक है guys, थोड़ा सा जल्दी मुझे करना पड़ेगा, है कि नहीं, इसको मैं हटा देता हूं, make png transparent नहीं चाहिए, alright, तो guys, अब मैं क्या करता हूं, यहां पे देखिए, सबसे पहले, कहां गया है मेरा website, alright, यहां पे देखिए, 1, 2, 3, 3 div है कि नहीं अब देखो, आप जादू में मतलब फट से कर देता हूं, इसको तो देखो, सबसे पहले guys, हमारा main क्या है, HTML बोलता है कि header लो, आपको जो भी main header है, header के अंदर guys में एक div ले लेता हूं, ठीक है, div को class में क्या देता हूं, इस तरीके से main header देता हूं, main header दिया, ठीक है, perfect, अ अब इसके अंदर guys में क्या करता हूं, एक और div के अंदर में image ले लेता हूं, और उसको जो source code है, आपको अभी just दिया था मैंने, images, यहाँ पे logo, ठीक है, dot png, perfect इस तरीके से लिख दिया guys, यह जो मेरा div, इसको एक class देता हूं, logo करके, ठीक है, all right, यह एक div हो गया, अब य map bar का use कर रहा हूं, यहाँ पे इस तरीके से anchor tag, यहाँ पे hashtag, यहाँ पे सिर्फ लिख देता हूं, home करके, ठीक है, इसको मैं कर लेता हूं, copy, paste, paste and paste perfect, यह home के बदले guys, मैं क्या लिख देता हूं, services, इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, about, all right, यह एक contact, all right, ठीक है, इतना हुआ, and guys, जो last वाला था, एक button मैंने लेखा, तो उसको भी मैं dip के अंदर ले लेता हूं, इसको class दे देता हूं, menu button कुछ भी दे दो, menu का button, ठीक है, चलेगा, and यहाँ पे मैं button दे देता हूं, इस तरीके से, क्या लिखू, help line, all right, this is it, इसको मैं एक ब file path करता हूं, all right, 6 minute हो गया, यहाँ पे जाता हूं, and vote नहीं, perfect, इस तरीके से, guys, हमें एकदम perfect दिखाई दे रहा है, अब मुझे इसका CSS लेकि इसको style दे देता हूं, देखो, ठीक है, style.css पे आच चुका हूं, यहाँ पे, guys, हमेशा आप कुछ भी start करने से पहले, आपको मालूम है, margin पकड़ा दो, 0, padding पकड़ा दो, 0, and box sizing border box कर दो, एक सेकंड कुछ गड़र बढ़ हुआ है, ठीक है, यहाँ पे आप कर दो, box sizing border box, perfect, ठीक है, control याँ, save करता हूं, एक बार देखता हूं कि हमारा यह जो color है वो black कर देता हूं, नहीं black दिखेगा नहीं, so red कर देता हूं, और इसको इधर add भी तो करना पड़ेगा, so link, यहाँ पे css folder के अंदर style.css, perfect, यहाँ पे जाता हूं, all right, guys, यह red color आ रहा, it means हमारा perfect css file access हो चुका है, यह background, और transparent था यह, perfect, इतना हुआ, अब मैं यह background को हटा देता हूं, this is it, background मैंने हटा दिया है, as it is रखता हूं, तो अगर आपको याद होगा, मैंने एक header लिया था, header लिया था, मैंने header के अंदर, guys, इसको जो width है, मैं पूरा sub के लिए वही use करने वाला हूं, height 100vh, ठीक है, and अगर आप स वाले खरता है कि मैं CSS folder के अंदर, images के अंदर, background में चाके भी नहीं सकता, क्योंकि मैंने दिया ही नहीं है, अभी मैं फिलाल background नहीं देता हूं, इसको as it is रखता हूं, Ĭैकर Header को अभी as it is रखता हूं, तो ke background मैंने बनाए नहीं, लेकिन background के अंदर एक deep है main header करके ठीक है मैं menu कैसे बना तो देखो कैस menu बहुत easily बन जाएगा with 100% ठीक है height देता हो 100 pixel का इस तरिके से guys height जो मैंने जब 100 pixel दिया ना तो मैंने already आपको बता है कि guys display flags उसकरो justify content एक बार center कर दो and then align item center तो इस तरिके से आप करोगे तो देखो guys सब line by line में आ गए लेकिन आपको कोने कोने में चाहिए तो instead of justify content center use space between ठीक है यह देखो अपने line पे आ गए perfect अब यह जो मेरा man header है ठीक है alright main header के अंदर आपको अगर याद होगा तो अने लिया था लोगो और लोगो के अंदर है मेरा image so dot logo उसके अंदर है image so guys logo की जो image उसका जो width उसको मैं कर दता हूँ 250 pixels मैं अंदाज यसे दे रहा हूँ अगर हो गया तो ठीक है क्योंकि mostly में इतने ही रखता हूँ and then जो ठीक है क्या हो रहा है इसका देख लो तो मैं ठीक है perfect लेकिन अगर आप देखोगे guys इधर पर बहुत कोने में चिपक गया हूँ so padding left दे दता हूँ let's say 60 pixels ठीक है इस तरह के से 60 pixels दे दिया perfect now it's look good अब यह जो मेरा home वाला पाट है बहुत फाल्तु दिख रहा है all right मैंने साथ ठीक अब मैं क्या करता हूँ main header के अंदर जो मेरा nav है main header के अंदर guys जो मेरा nav है ठीक है उसको मैंने लिखा अब इसको देखो guys उसके अंदर मैं क्या करता हूँ इसको width देता हूँ 450 pixel का ठीक है आपको बस जादू दिखा रहा हूँ मैं and then guys अब देखो इतना लिखा ना मैंने यह कैसे चिप की हुए ने एक जुसरे के साथ आपको मालूम अगर मैं display flags उसकर दूंगा तो इसके साथ जादू होने वाला है and justify content space around कर दूंगा and align items center this is it guys इतना मैंने किया perfect अपने time पे आ गए अब मुझे इसको थोड़ा से style करना है so अब इसके अंदर भी हमारे पास anchor tag है ठीक है वो जो anchor tag है सबस्वाल तो मुझे उसका जो text decoration है उसको करना होगा none ता कि वो ऐसा ना दिखे color मुझे वो blue से चाहिए black so black दे देता हूं ठीक है and then उसका text transform है guys उसको कर देता हूं मैं uppercase इस तरह किसे किया perfect हो गया अब यह जो button है ठीक है button बहुत simple है अल्राइट ठीक है इस तरीके से यहां पर मैं जाता हूं और button एक second timing देख लेते कितना अरे guys 10 minute हो गया यार पाता ही नहीं चला इतनी जल्दी 10 minute हो गया ठीक है कोई नहीं guys button पर आपको क्या करना है देखो button भी बहुत simple है ठीक है so button के लिए guys आपको एक काम कीज़े padding दे दीजिए इसको from left and right से so padding देते है 10 pixel का और उपार नीचे से 10 pixel आज बाज 45 pixel पकड़ा दो ठीक है and then guys आप इसको text align center कर दो यह तो अच्छा है कि guys मेरे at least यह जो auto complete रखा जो मेरा bot help कर रहा है ठीक है वर्ना मुझे bot tap करना पड़ता था so font size दे दिया color guys triple f white color दे दो and border none कर दो border हमें बिल्कुल नीची है ठीक है and 1 second अब इसका जो background color है गाईस इसका जो background color तो इसका मैं background color नहीं इसका मैं background image देने वाला हूं and believe me guys इसका जो background image यह थोड़ा सा फाल्तु है मैंने check किया था एक बार ठीक है तो इसका मैं क्या करता हूं background image का गाईस यह मैं उठा लेता हूं क्योंकि यह color मुझे मालूम नहीं क्योंकि अगर color आपको डिट्टो दिखाना तो guys उसमें कर भी नहीं सकता था है कि नहीं तो मैं वापस back to में चलता हूं all right इसको and and यहां पर आता हूं ठीक है इस तरी के से guys मैं आया और इसका जो border है border radius उसको मैं दे देता हूं 10 pixels this is it guys इतना करूंगा now it looks perfect आप देख सकते हूं कि background image नहीं लगा अब लग जाएगा रही है perfect it looks perfect लेकिन मुझे यह चाहिए पैडिंग left side से guys कितना दे दू 60 pixel पकड़ा देता हूं sorry 50 पकड़ा देता हूं तो लेट से क्या होता है एक second padding मत दो guys padding मत देना ठीक है padding is the worst decision एक काम करें menu button है ना menu button को पैडिंग मतलब अंदर की चीजों को बढ़ा है ना हमें अंदर नहीं हमें तो बाहर से gap चाहिए so menu button and then एक काम को बढ़ पैडिंग भी margin right का है भई right दे दो 60 pixel का and 60 pixel perfect it looks awesome guys it looks awesome बारा मिनेट हो चुका है ठीक है and then guys आप में क्या करता हूं मुझे चाहिए मेरा और राइट तो canva पर जाता हूं guys मैं ठीक है यहाँ पर जल्दी से guys में एक और design create कर लेता हूं वो यह कि यहाँ पर guys दे देता हूं 1200 by 720 and this is it इतना हुआ एक empty रखने वाला मुझे जो मेरा background वो चीए बाकी मुझे कुछ नीचे so इस पर जाता हूं जल्दी आजा यहाँ पर गया ठीक है इस तरीके से guys इसको मैं use करता हूं और इसका जो color है totally आपकी उपर एगा है जितना I think I think यह perfect है इतना जाता हूं and इतना चिपका देता हूं इस पे और बड़ा कर देता हूं now it looks perfect एक second यहाँ से कितना है यह 370 और यह कितना जा रहा है 2320 आज चलेगा guys इतना बहुत है कोई problem नहीं ठीक है इसको हटा जेता हूं पहले तो ठीक है all right और यहाँ पर यह जो दिखाई दे रहा है I think उन्हों ने यह यूश किया है so all right इसका भी कम कर देते हैं इस तरह की से 18 किया and guys यह बहुत चिपका हुआ है दिख रहा है all right इतना ठीक है guys now this looks awesome ठीक है इसको बड़ा करके ऐसे कर देते है all right guys यह बहुत सही दिख रहा है इतना I think बहुत है यह ठीक है इससे ज्यादा क्यूंकि जल्दी से इसको करना है तो इसको मैं कर लेता हूं download and perfect so guys जैसे यह complete होता है यह download हो जाता है कितना टाइम हो गया 14 मिनिट हो गए ठीक है कोई नहीं अपना ट्राइ कर रहे so in folder इसको मैं जल्दी से copy कर लेता हूं और images नहीं इसके अंदर 20 minute images and इसको मैं paste करता हूं और इसको मैं नाम क्या दूंगा और नाम दे देता हूंगा इस bg.png दे दिया मैंने ठीक है यहां पर आया इस जगे पर आता हूं perfect और एक काम करता हूं कैस मैंने यहां पर इस जगे पर गूगल फॉंट सा गूगल फॉंट यूज करता हूं एक सिंपल सा फॉंट है जिसका नाम है जॉसेफिन पाता नहीं मुझे बहुत पसंद आ गया तो इसी को ही यूज करते हैं मैं चाहता हूं कि यह जो है यह हर जगे यही यूज हो ठीक है आपको मालूम है कि हमेशा एट्टैक के अंदर देना चाहिए इसका जो यह फॉंट है अगर यह हर जगे चाहिए तो डाइरेक्ट आपका यह जो यूनिवर्सल ऑपरेटर है वहां पर पकड़ा दो ओल्राइट पॉफेक्ट कंट्रोल एक सेब करते हैं यहां पर इसको आट इसको यहां पर मैं जाता हूं अब देखो डॉट डॉट इस तरह कि से बार आया इमेजेस के अंदर मैंने जस्ट क्या दिया था बीजी डॉट पी एंजी ठीक है इस इतना सिंपल और यहां पर जाता हूं एंड पॉफेक्ट इतना मस्स दिखाई दे रहा है अभी मैं गया क बहुत है अब क्या करता हूं कि वह इमेजेस रख देता हूं तो देखिये उसके अंदर ठीक है अंदर के रहता हूं इस टॉप वाच आइड़न तिंग गाईज अब पांच मिनिट में कितना होगा ठीक है कोई बात नहीं इसको अभी मैं क्या करता हूं यहां पर एक मेंन ट देता हूं left section करके and then इसको जो है guys में class देता हूं right section करके right section perfect इसके अंदर guys में क्या करने वाला हूं कि एक में लेता हूं paragraph tag paragraph tag के अंदर यही मैं ले रहा हूं simple सा इसको एक second इसको paragraph नहीं इसको h2 के अंदर रखता हूं बहुत simple है यह h2 के अंदर इस वाले को h1 के अंदर पकड़ा देता हूं और इस यह cut cut जा वही we are the doctors we are the best doctors नहीं हुआ एक second है नीचे वाला copy queue हो रहा है इसके रख दिया ठीक है इसके नीचे जो paragraph है उसके अंदर यह जो मैंने लिखा we are here to help you 24-7 ठीक उसके अंदर भी एक button है यहा पे क्या लिखा गैस इसका मैं एक second यह नहीं इसको मुझे क्या चाहिए expect और यह जो भी लिखा टेक्ष्ट यहां पर यहां पर चुपका देटा हो this is it इसका काम इतना इस था ठीक है यहां पर मैं क्या करता हूं कि एक फिगर टेग ले लेता हूं इसके अंदर मैं इमे सब्सक्राइब है अब गैस्ट कर चुकित कौन सा मेरा वह इमेज का नाम है यहाँ पर देख सकते हो मेन बीजी डॉट पी एंजी तो मेन बिसेकली इमेज के अंदर मेन बीजी डॉट पी एंजी इस तरह किसे बनाएं एक चल्प और गाइस यह मेरा एक्ट्वल पेज ए और ग जाता हूँ, so main के अंदर ditto guys मुझे पता क्या करना है, यह जो मैंने main header को दिया था, इसको मैं करता हूँ copy, क्यूंकि मुझे उन दोनों item को side by side में दिखाना है, and मुझे यह height नीची है, बस इतना करना है, and perfect, now it looks awesome, ठीक है, इतना मस दिखा ही दे रहा है, अब इतना हो गया guys, आप मैं main के अंदर जाता हूँ, इसके अंदर ही जो मेरा left section है guys, उसको मैं use कर लेता हूँ, and जो यह left section है, तो obviously class है, तो इस तरह किसे class लेना पड़ेगा मुझे, एक काम करते है guys, main को, अभी left को रहने देते है, main के अंदर जाता हूँ, and then right, जो section है, image उसको complete कर लेता है, at least, ठीक है, and I think guys, I said, अभी यह नहीं उपाएगा, एक निट बाकी है, तो कोई नहीं इसको मैं continue करता है, लेट से कब तक होता है, ठीक है, so guys, right section को मैं दे देता हूँ, मुझे खाली क्या चीए है, कि वो, मुझे को padding नहीं, margin ले, padding right ले ले लेते है, 50 pixel का, ठीक है, तो guys, इतना हो गया है, ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, जल्दी से यहां जाता हूँ, refresh करता हूँ, all right, now it looks awesome, अब यहां पर मैं इसको एकाम करता हूँ, 70 कर देता हूँ, main से, all right, now अभी अच्छा दिखाई दे रहा है, बस मुझे करना है, तो क्या, इसको access करना है, ठीक है, इसको perfectly यहां पर लेक्या आना है, इसको मैं पैडिंग लेट देता हूँ, लेट से कितना दूँ, इसको मैं पैडिंग लेट दे देता हूँ, 100 पिक्सल का पैडिंग लेट दे देता हूँ, ठीक है, इसको मैं refresh कर जाता हूँ, इसको मैं refresh कर जाता हूँ, इतना हो चुका है, इसको मैं ने किया copy, इसके अंदर जो मेरा यह h2 है, h2 को style देता हूँ, देखो, so left section के अंदर जो h2 है, इस guys वो बहुत simple, उसको जो मेरा font size है, मैंने 20 pixel किया है उसको, 20 pixel दे देता हूँ, text जो इसका transform है, capitalize, मतलब सबका जो पहला letter होगा, वो होगा आपका capital, and then इसका font weight है, font weight कर देता हूँ, lighter पे कर देता हूँ, उसका color guys में, 24, 24, 24, हलका सा आप कह सकते हूँ कि black से थोड़ा सा कम होता है, and then guys, जो में margin top देने हूँ, उसका region क्योंकि वो अभी भी उपर है, तो मुझे थोड़ा नीचे चीए, so 150 pixel का margin top दे देता हूँ, so अब देखो guys, नीचे आगया, ठीक है, अभी यह ज्यादा नीचे लग रहा, but don't worry, so अभी left section के अंदर, जो मेरा h1 है, एक second time देख लेते, all right guys, एक 20 minute हो गया, तो कोई नहीं, but मैं जल से जल इसको complete करता हूँ, इसको guys, मैं font size दे देता हूँ, 55 pixel का, ठीक है, font size दे, इसका भी text transform कर देता हूँ, मैं text transform कर देता हूँ guys, capitalize इसका भी, ठीक है, and then इसका जो font का weight होगा, वो होगा 700 only, and then guys, इसका line height कर देता हूँ, line height की जौत नहीं पड़ेगी guys, हमें, line height की जौत नहीं है, और सिर्फ margin मैं दे रहाँ 12 pixel, क्योंकि मुझे top and bottom से चीए, आजो बाज़े से कुछ नहीं चीए, so, यहाँ पर जाता हूँ, and it looks awesome, ठीक है, लेकिन आप देखो कि हमें margin मिला नहीं है, सिर्फ top नहीं लिखना है, margin लिखना है, and perfect, ठीक है, हमें इतना सा gap मिल चुका है, क्योंकि मुझे ज्यादा कुछ चाहिए नहीं, इसके साथ, तो 20 pixel पकड़ा देता हूँ, and perfect, ठीक है, अब एक चीज़ देखो कि I think ज्यादा ही नीचे आगया है, यह अपना जो H2 है, 150 के बतले, it will be better, अगर हम 100 ले ले, all right, now it looks better, and यह जो मेरा margin है, इसको guys, मैं 15 कर देता हूँ, क्योंकि, हाँ, ठीक है, यह ज्याद अच्छा दिखाई देर, इतना हुआ, अब यह जो make an appointment लिखे ना guys, यह देखो, बहुत simple है, आपको मालव मैंने उपर button दिया था, तो इसके अंदर जो button है guys, इसको मैं ठीक, यही button देने वाला हूँ, इसको मैं करता हूँ, copy, ठीक है, यहाँ पर चिपका देता हूँ, बस मुझे यह चीक ही, इसका जो padding है उपर और नीचे से, वो guys, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा करक All right guys, तो आप देखो guys, All right, 22 minute, ठीक है, तो आप देख सकते हूँ, यहाँ पर ऐसा है, and we have completed our task, and this is it guys, आपको कैसा लागा मुझे बताओ, ठीक है, इसको मैं stop कर देता है, actually, 22 something हो गया, लेकिन guys, आपने अगर notice किया होगा, तो मैंने आपको सिर्फ इस एक वीडियो में मैंने लोगो बना के दिखाया, आपको यह background पीछे के बना के दिखाया, ठीक है, and I really hope आपको बहुत ज्यादा मजा है इस वीडियो को देखने में, ठीक है, guys, मैं I think एक चीज़ बूल गया था, वो यह कि contact पे, तो उसके लिए कुछ नहीं करना, guys, उसके लिए बहुत simple है, आपको मालुम है, जो मैंने add the rate दे रखा है, इसको आप हटा दो, ठीक है, बस करो इतना कि यहाँ पर यह जो मेरा website दिखाय दे रहा है, website था पर technical, इसका link को copy करो, यहाँ पर चिपका दो, इतना ही करना था, और आप चाहते हो कि अगर वो next page पे आए, so target underscore blank लिख देना था, बस, ख देख सकते हो कि मेरे website पे जाच चुका है, तो वैसे ही जो मेरे contact के साथ कि आप about services हो, airplane make button के साथ कर सकते हो, simply, and I really hope guys, आपको वीडियो पसंद आ होगा, आप देख सकते हो, मैंने इतने, मतलब, ज्यादा, मैंने इस कोशिस तो की थी, कि मतलब 20 minute के अंदर करो, लेकिन guys, logo and then ये background बनाने में थोड़ा सा time लग जाता है, ठीक है? अगर आपको वीडियो को लाइक कीजिए, और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लिस गाइस सब्सक्राइब कर लिजे, बिकॉस में डेली ऐसे awesome वीडियो बनाते रहता हूं, मैं बिल्कुल नी चाहता कि आप उसको मिस कीजिए, और रा आपको मिल जाए और आपको फुछ से मैनोली सर्च में ना करना पड़े, कुछ भी डाउट हो तो बेफिक रोगे नीचे कमेंट कीजिए, मैं अपी जरूर हट करूँगो, so till then guys, thank you so much, take care.